Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं हिंदी भाषा में 15 से 21 अप्रैल यानी अप्रैल के तीसरे हफ्ते के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आप तक लेकर आऊंगा। टोटल क्वेश्चंस का नंबर है 180। 180 क्वेश्चन है third week के। और जो आने वाला exam है जो मई के आखिरी हफ्ते में है, बैंक of बड़ौदा, तो उसके लिए बैंकिंग अवेयरनेस भी आप तक लेकर आऊंगा। पिछले दो महीने से मैंने बैंकिंग अवेयरनेस का वीडियो नहीं बनाया है, तो वो मैं अगले तीन दिन के अंदर आप तक लेकर आऊंगा। एक और बात, दिल्ली Police के फॉर्म निकल गए हैं, लगभग 2200 वैकेंसी हैं। उस पर एक डिटेल्ड वीडियो हम बनाएंगे कि Delhi Police, C A P F, C P O, S I, उसकी तैयारी कैसे करनी है आपको। Sub inspector, assistant sub inspector, कई सारी पोस्ट हैं उसके अंदर। बहुत ही प्रतिष्ठित exam होता है, बहुत लोगों का सपना होता है कि वो दिल्ली Police ज्वाइन करें, तो उस पर हमारा पूरा साथ आपको मिलेगा। और आप मुझे फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, आपको ये जो लिंक है ये नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया जाएगा। बहुत सारे आर्टिकल और exam संबंधी जानकारी यहाँ पर शेयर की जाती है। इसके अलावा हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना ना भूलें। पिछले छः दिनों में लगभग 4500 मेंबर उसमें ज्वाइन कर चुके हैं और बहुत सारी अपडेट, इनफैक्ट ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसका पीडीएफ भी आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर मिलेगा। तो टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और हमारे जो पेन ड्राइव कोर्सेज हैं, इस वक्त SSC CGL का जो पेन ड्राइव कोर्स है वो सबसे ज़्यादा सेलिंग है। इसके अलावा क्लैट, होटल मैनेजमेंट, बीबीए, किसी भी exam की आप तैयारी करना चाहते हैं तो ये दो नंबर हैं आपको डायल करने होंगे। इसके अलावा UPSC का जो पेन ड्राइव कोर्स है वो हम लॉन्च करेंगे 10 जून को। UPSC का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसमें पूरा का पूरा जीएस का हम कवर करेंगे। और इसमें जो टीचर हैं, ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स बनाया है भूमिका सैनी ने, जो चार बार UPSC का exam क्लियर कर चुकी हैं। और एनवायरनमेंट इकोलॉजी और साइंस एंड टेक्नोलॉजी बनाया है मैंने, दो सब्जेक्ट मैंने खुद बनाए हैं। और हिस्ट्री और पॉलिटी बनाया है महिपाल सिंह राठौर सर ने, उनके भी बहुत सारे वीडियो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो ये पेन ड्राइव कोर्स है। और इसके अलावा एनवायरनमेंट इकोलॉजी, साइंस टेक्नोलॉजी और इंटरनेशनल रिलेशंस बनाया है विघ्नेश कार्तिक ने, जो जाने माने फॉरेन पॉलिसी एनालिस्ट हैं, मिनिस्ट्री of एक्सटर्नल अफेयर में काम करते हैं। ये भी हम बोनस के तौर पे आपको फ्री of कॉस्ट देंगे इंटरनेशनल रिलेशंस। तो आप अगर उसको भी बुक करना चाहते हैं, 15 मई से हम बुकिंग स्टार्ट करेंगे। तो ये है नंबर। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल ये है कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, उसमें 2017 फाइनेंशियल ईयर यानी 1 april 2017 से 31 मार्च 2017 तक कितना उसने अपना टारगेट क्रॉस कर लिया था। तो कितना उसने क्रॉस कर लिया था टारगेट, ये जो धन उसने क्रॉस किया ये है 1,80,000 करोड़ रुपए। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट योजना है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। इसमें मुद्रा बैंक भी है और मुद्रा बैंक लोन भी देता है। शिशु, तरुण और किशोर, तीन अलग अलग कैटेगरी हैं। तो शिशु में आपको पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिलता है और पचास हज़ार से पाँच लाख तक का लोन आपको मिलता है अगर आप, अगर आप किशोर हैं तो, और तरुण हैं तो पाँच लाख से दस लाख। तो ये तीन कैटेगरी हैं इसके अंदर। और यानी कि मैक्सिमम लोन जो मुद्रा योजना में मिल सकता है आपको दस लाख रुपए मिल सकता है, इससे ज़्यादा नहीं मिल सकता। इससे ज़्यादा लोन चाहिए तो फिर और स्कीम है जैसे स्टैंड अप इंडिया वगैरह, जिनमें एंटरप्रेन्योर्स के लिए की गई हैं। और इसमें मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता देता हूँ। ये जो एक लाख अस्सी हज़ार करोड़ का लोन दिया गया है, इसमें से एक लाख तेईस हज़ार करोड़ रुपए का लोन ये बैंक्स ने दिया है लोन।
एक लाख तेईस हज़ार। और जो नॉन बैंकिंग कंपनी है उन्होंने दिया है फिफ्टी सेवन थाउजेंड, तो टोटल हो गया एक लाख अस्सी हज़ार करोड़। और जो बोरोवर हैं उसमें चार करोड़ बोरोवर हैं, जिनमें से सेवेंटी परसेंट महिलाएं हैं। तो इससे पता चलता है ये जो स्कीम है बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हुई है। और ट्वेंटी परसेंट एस सी हैं, फाइव परसेंट एस टी हैं, थर्टी फाइव परसेंट ओबीसी हैं। तो समाज के हर वर्ग को फायदा पहुंचाया है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना ने। अगला सवाल, इनमें से उस ऑपरेशन या स्कीम का क्या नाम है जिसका दूसरा चरण सरकार ने अभी अभी लॉन्च किया है? इसमें साठ हजार लोग जिन्होंने अपना जो ब्लैक मनी है वो छुपाया सरकार से, काला धन, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी और सरकार के स्कैनर में, सरकार की नज़रों में वो आ गए हैं। तो उसका नाम रखा गया है क्लीन मनी, यानी मनी को साफ करो। इसमें तेरह सौ लोग तो ऐसे हैं जो हाई रिस्क हैं, बहुत ज़्यादा हाई रिस्क। सुप्रीम कोर्ट ने अभी अभी सरकार को ये निर्देश दिए कि वो नीट एग्जाम में इनमें से कौन सी भाषा 2018 का जो एग्जाम होगा 2018-19 से शुरू करें और ये भाषा को नीट में लेके आएँ। तो नीट आप जानते हैं बहुत सारे जो मेडिकल कॉलेज हैं उनमें जो दाखिल हैं उनके लिए एग्जाम होता है। इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि उर्दू को भी लेके आओ, तो अब जो क्वेश्चन पेपर होगा वो उर्दू में भी आएगा। और एक बात याद रखिए, ये जो कमेटी है ये हेड की थी दीपक मिश्रा, ए एम खानविलकर और एम एम शांतन गौदार ने। तो तीन लोग थे। ये वैसे नहीं पूछेंगे आपसे कि कौन सी कमेटी की रिकमेंडेशन पर यह किया गया है। अभी जो नीट एग्जाम है वो दस भाषाओं के अंदर कंडक्ट किया जाता है, अब उर्दू भी उसमें जुड़ गई है, तो टोटल हो गई है ग्यारह। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी अभी प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन यानी पीसीए को रिवाइज किया है, उसका जो फ्रेमवर्क है उसे रिवाइज किया है। इसमें अब जो उधार लेने वाले लोग हैं उनके अगेंस्ट जो रूल्स हैं वो बहुत सख्त कर दिए गए हैं, खासकर वो जो बैड लोन्स की लिमिट जिनकी एक्सीड हो गई है। तो इस रूल के हिसाब से, इस फ्रेमवर्क के हिसाब से जो बैंक्स हैं अब वो किस आधार पर जज किए जाएंगे, कौन सा पैरामीटर है जिस आधार पर बैंक्स को जज किया जाएगा। तो ये है प्रॉफिटेबिलिटी, एसेट क्वालिटी और कैपिटल रेशियो, यानी कि ऑल ऑफ द अबव. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और याद रखिए, भारत जो है बेजल थ्री नॉर्म से कंप्लायंट है, यानी बेजल थ्री की जो मीटिंग हुई थी उसमें हम बेजल थ्री से कंप्लायंट है, यानी बेजल थ्री के रूल्स हमें फॉलो करने हैं और ये हमें फॉलो करने हैं मार्च इकतीस दो हज़ार उन्नीस तक। ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है आपको, क्योंकि इसमें जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है सी ए आर, हमें वो मेंटेन करना पड़ता है बैंक्स में। तो बहुत सारे चीज़ें हैं जो हमें मैनेज करनी पड़ती हैं और हमारे जो बैंक हैं उनमें सेवन ट्रिलियन ये हमारे जो लोन्स हैं वो हैं, बैंक्स के ऊपर जो उधार चढ़ा हुआ है। तो बैंक्स में नई जान डालने के लिए बहुत सारी स्कीम स्टार्ट की गई है, जैसे इंद्रधनुष स्कीम है, सरफेजी को थोड़ा सा और पुख्ता किया गया है। और इसमें जो थ्रेशोल्ड है उसमें तीन तरह के एक्शन होंगे। पहला, अगर कैपिटल एडी जो capital to risk asset ratio है अगर वो 10.5 परसेंट से कम हो जाती है तो पहले ये थी 9 परसेंट, और दूसरे में अगर कैपिटल एडिक्वेसी रेशो 7.75% से कम हो जाती है तो, और तीसरे चरण में अगर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो 6.25% से कम हो जाती है तो। तो इसको मैं और डिटेल में पढ़ाऊंगा बैंकिंग अवेयरनेस के वीडियो में, लेकिन अभी के लिए आप याद रखिए प्रॉफिटेबिलिटी, एसेट क्वालिटी और कैपिटल रेशियो तीनों में हम, तीनों में रूल सख्त किए गए हैं और बैंक्स इन पर जज किए जाएंगे। और बेजल 3 से हम कंप्लायंट हैं 31 मार्च 2019। भारतीय मूल के एरोनॉटिक्स इंजीनियर वो कौन है जिन्हें world outstanding aerospace engineer leadership award मिला है, यानी दुनिया के आउटस्टैंडिंग, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण और प्रतिष्ठित एरोस्पेस इंजीनियर लीडरशिप अवार्ड दिया अमेरिकन हेलीकॉप्टर सोसाइटी ने। तो ये भारत, भारतीय मूल के हैं, इसलिए सवाल इंपॉर्टेंट हो जाता है। इनका नाम है lieutenant colonel doctor Arvind Sinha. Lieutenant colonel doctor Arvind Sinha. Manipur के मुख्यमंत्री बीरेन सिंह, उन्होंने इनमें से कौन सी वेब एप्लीकेशन लॉन्च की है जो सरकार को भ्रष्टाचार रोकने में मदद करेगी और जो सरकारी कर्मचारी हैं उनको वो भ्रष्ट ना हो इस पर नजर रखेगी। इस, अ, वेब एप्लीकेशन का नाम है दर्पण। दर्पण बोलते हैं शीशे को, जो मिरर होता है उसे बोलते हैं। तो पारदर्शिता का एक प्रतीक होता है दर्पण। तो इसीलिए, अ, जैसे दर्पण में आप अपना चेहरा देख सकते हैं, उसी तरह से, अ, सरकार को भी जो कर्मचारी हैं उनका चेहरा, यानी एक तरह से ये एक सिंबॉलिक जेस्चर है, तो इसका नाम रखा गया है दर्पण। और ये एक एंटी करप्शन सेल है। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने ये कहा है कि, अ, कोई भी नाम, अ, किसी भी सरकारी, अ, कर्मचारी के किसी भी, अ, फाउंडेशन स्टोन और इनॉग्रल प्लैक्स पे नहीं लिखे जाएंगे। कहने का मतलब सरकारी कर्मचारियों के नाम आप देखते हैं अक्सर जो गवर्नमेंट फंक्शन होते हैं उनके अंदर इंक्लूड किए जाते हैं, अ, और जो कोई उद्घाटन होता है वहाँ पे पत्थर के अंदर लगा दिए जाते हैं, फाउंडेशन जो स्टोन होते हैं आधारशिला रखी जाती है। तो इस राज्य की सरकार ने कहा ऐसा नहीं होगा, तो ये कहा है पंजाब की सरकार ने। इसमें मुख्यमंत्री खुद उन्होंने कहा है मेरा नाम नहीं लिखा जाएगा, एमएलए एमपी जो भी हैं इनका नाम नहीं होगा। और पंजाब के कैप-, जो सीएम है आप जानते हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह कांग्रेस के हैं, और गवर्नर हैं वीपी सिंह बदनौर। वीपी सिंह बदनौर ये हैं पंजाब के मुख्यमंत्री। नेशनल शेड्यूल्ड कास्ट फाइनेंस और डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन जिसको बोलते हैं एनएसएफडीसी, उसने अभी अभी एमओयू किसके साथ साइन किया है? National scheduled caste finance and development corporation ने साइन किया है डेवलपमेंट कमिश्नर फॉर हैंडलूम के साथ। डेवलपमेंट कमिश्नर फॉर हैंडलूम। और इसमें आप एक बात याद रखिए कि हमारे जो मिनिस्टर हैं सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट यानी सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण के लिए वो हैं थव्वर चंद गहलोत। और हमारी जो कपड़ा मंत्री हैं, क्योंकि हैंडलूम टेक्सटाइल के अंडर आता है, तो कपड़ा मंत्री हैं स्मृति ईरानी।
इनमें से किस व्यक्ति को छठा एम एस स्वामीनाथन अवार्ड दिया गया है अपने कृषि में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए, अपने कृषि के क्षेत्र में, एग्रीकल्चर के क्षेत्र में योगदान के लिए? एम एस स्वामीनाथन कौन थे आप जानते हैं? M S Swaminathan father of green revolution in India, Bharat में हरित क्रांति के जनक इन्हें कहा जाता है। और जो दुनिया में फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन है वो है नॉर्मन बोरलॉग, लेकिन भारत में एम एस स्वामीनाथन। तो छठा एम एस स्वामीनाथन अवार्ड मिला मिस्टर आर आर हंचीनल को। और ये कौन है? ये चेयरपर्सन है protection of plant varieties and farmer right authority के। तो ये आपसे नहीं पूछेंगे, लेकिन नाम याद रखिए R R Hanchinal. Hyper local app बनाई है गूगल ने, जिसे भारत में फूड डिलीवरी और services अवेलेबल करवाई जाएंगी। इस ऐप का नाम इन्होंने क्या रखा है? गूगल की ऐप है ये, इसका नाम इन्होंने रखा है आरियो। अभी ये बेंगलोर और मुंबई में स्टार्ट हुई है और बहुत सारी लोकल कंपनी है जिस तरह इस सेगमेंट में, जैसे अर्बन क्लैप वगैरह, उसके साथ इन्होंने पार्टनर किया है। गूगल के सीईओ एक भारतीय हैं, तो हमारे लिए सम्मान की बात है, सुंदर पिचाई, जो थोड़े टाइम पहले भारत में भी आए थे, आईआईटी खड़गपुर में, में इन्होंने अपना लेक्चर भी दिया था, सुंदर पिचाई। और गूगल का हेडक्वार्टर आप सब जानते ही हैं, कैलिफोर्निया। नरसिंह बैथा, इनका भी अभी निधन हो गया, तो ये कौन से स्टेट में एक मिनिस्टर थे? इनका नाम है नरसिंह बैथा, तो ये थे बिहार के मंत्री, कांग्रेस की सरकार के अंदर थे। और इतना ही नहीं, ये एससी और एसटी कमीशन के मेंबर भी थे। इनमें से किस व्यक्ति ने 2017 टाइम मैगजीन का readers poll of the 100 most influential people in the world जीत लिया है? यानी दुनिया के 100 सबसे इन्फ्लुएंशियल जो पीपल हैं उनमें ये हैं, ये इन्होंने जीत लिया है। तो ये जीता है रोड्रिगो दुतर्ते ने। बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं अपने विवादित बयानों के लिए, फिलीपींस के राष्ट्रपति हैं ये, सोलहवें प्रेसिडेंट है फिलीपींस के। फिलीपींस की राजधानी है मनीला, जहां पे एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर है, ये आप याद रखिए। और 2016 में किसने जीता था क्या आप जानते हैं? यही सेम पोल बर्नी सैंडर्स ने जीता था। बर्नी सैंडर्स, जिनको हिलेरी क्लिंटन ने हरा के डेमोक्रेटिक पार्टी का नामांकन जीता था राष्ट्रपति पद के लिए, हालांकि वो डोनाल्ड ट्रंप से फिर हार गई थी जो रिपब्लिकन पार्टी के हैं। अभी अभी फाइनेंशियल services कंपनी है जिसका नाम है नोमुरा, याद रखिए नोमुरा जापान की कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है और ये एक तरह की क्रेडिट रेटिंग कंपनी है। तो फाइनेंशियल services कंपनी नोमुरा के हिसाब से भारत का करंट अकाउंट डेफिसिट बढ़ जाएगा। तो ये कितने परसेंट से बढ़ जाएगा? 0.5% था टू पॉइंट टू थाउजेंड सिक्सटीन में, तो उससे बढ़ के हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट हो जाएगा 1.6%। तो ये हमारे लिए थोड़ी सी चिंता का विषय है, 1.6%। तो करंट अकाउंट डेफिसिट आप जानते हैं, वैसे तो करंट अकाउंट में बहुत सारी चीज़ें होती हैं हमारी सरकार के, लेकिन आपको लेमन लैंग्वेज में बहुत आसान शब्दों में समझा देता हूँ। अगर हम किसी कंट्री से आयात करते हैं, ठीक है, दूसरे देशों से खरीदते हैं और हम अपने देश का सामान बेचते हैं, उसे बोलते हैं निर्यात। अगर हमारा आयात ज़्यादा हो गया तो एक डेफिसिट हो जाएगा, हमें नुकसान है, नुकसान की बात है। अगर हम आयात ज़्यादा कर रहे हैं, निर्यात कम कर रहे हैं तो, तो उसको बोलते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट। हालांकि मैंने बहुत आपको आसान शब्दों में समझाया है, इसका जो टर्म का स्कोप है वो काफ़ी बड़ा है।
इनमें से कौन से फार्मूला वन चलाने वाले ड्राइवर हैं, रेसिंग धावक हैं, जिन्होंने बहरीन ग्रां प्री जीत ली? ग्रां प्री का मतलब होता है big prize. Big prize French भाषा का शब्द है, फ्रांसीसी भाषा का शब्द है ये। तो इस बार ये रेस जीती है सेबेस्टियन वेटल ने। सेबेस्टियन वेटल कौन सी गाड़ी चलाते हैं, क्या आप बता सकते हैं? चलिए आप आज, आज के लिए आपका पहला प्रश्न ये है, सेबेस्टियन वेटल कौन सी कंपनी की गाड़ी चलाते हैं ये बताइए। और इन्होंने लुइस हैमिल्टन को हरा दिया। लुइस हैमिल्टन सब जानते हैं मर्सिडीज चलाते हैं। पिछले साल लुइस हैमिल्टन और निको रॉसबर्ग के बीच में रेस चलती थी, दोनों ही मर्सिडीज चलाते थे। हालांकि निको रॉसबर्ग ने अब संन्यास ले लिया है। पिछले साल चैंपियन भी बने थे निको रॉसबर्ग लुइस हैमिल्टन को हरा के। तो लुइस हैमिल्टन जो हैं ये यूके के हैं, ब्रिटेन के हैं। सेबेस्टियन वेटल कौन से कंट्री के हैं? चलिए दो क्वेश्चन बताइए। एक तो सेबेस्टियन वेटल कौन सी गाड़ी चलाते हैं और दूसरा सेबेस्टियन वेटल कौन से देश के हैं। चार दिवसीय लंबी ग्लोबल एग्जीबिशन हुई services के ऊपर, यानी जिसको बोलते हैं जीईएस 2017, अभी अभी भारत में कहां पे हुई है ग्लोबल एग्जीबिशन on services? तो ये हुई थी उत्तर प्रदेश में ग्रेटर नोएडा के अंदर। यहाँ पे लगभग 35 एमओयू साइन किए गए थे और ये ministry of commerce and industry, जिसको बोलते हैं ministry of commerce and industry, और सीआईआई यानी कन्फेडरेशन of इंडियन इंडस्ट्री ने मिलकर ये ऑर्गेनाइज की थी। ऑस्ट्रेलिया ने अभी अभी अपने वर्क वीजा प्रोग्राम को एबॉलिश कर दिया है अनएम्प्लॉयमेंट को टैकल करने के लिए, यानी बेरोजगारी के लिए। तो वर्क वीजा प्रोग्राम को क्या बोलते थे ऑस्ट्रेलिया के? इसको बोलते थे 457 वीजा। और एक नया temporary skill shortage visa programme इन्होंने स्टार्ट किया है। ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री अभी भारत आए थे, नरेंद्र मोदी जी के साथ बहुत जगह गए थे, जैसे अक्षरधाम मंदिर गए थे, बहुत घूमे, मेट्रो वगैरह में भी गए थे। मैलकॉम टर्नबुल, मैलकॉम टर्नबुल है ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री और ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ आपको। जैसे अमेरिका अब जो दूसरे देशों के लोग हैं वहाँ काम कर रहे हैं उन्हें बाहर निकाल रहा है, एच वन बी वीज़ा पे उन्होंने काफ़ी सख्ती कर दी है, इसीलिए ऑस्ट्रेलिया भी बाहर निकाल रहा है। तो ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले जो भारतीय हैं उनको काफ़ी फर्क पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने वर्क वीज़ा प्रोग्राम को एबॉलिश कर दिया है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के पास अपने ही लोगों के लिए जॉब नहीं है। तो अगर बाहर के लोग ऑस्ट्रेलिया में आके जॉब करते हैं तो फिर ऑस्ट्रेलिया के लोगों को लगता है कि हमारे जॉब छीन रहे हैं, इसीलिए भारतीयों के खिलाफ वहाँ पे काफ़ी नफरत है, अक्सर भारतीयों पे वहाँ पे अटैक होते हैं, तो हेट क्राइम बोलते हैं इन्हें, ये होते हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ISRO, Indian space research organisation, जिसका हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, ये इनमें से कौन सी कंपनी के साथ पार्टनर कर रहा है? ये दोनों मिलके डेवलप करेंगे low cost lithium ion battery for electric vehicle, यानी जो ऐसी गाड़ियां जो बिजली से चलती हैं उनके लिए कम दाम वाली लिथियम आयन बैटरी होनी चाहिए, क्योंकि हमने देखा है जो टेस्ला कंपनी है जैसे फॉर एग्जांपल, वो बिजली से चलने वाली गाड़ियां बनाती है, लेकिन वो उतनी सक्सेसफुल नहीं हो पा रही है क्योंकि बहुत महंगी होती है, तो बहुत लो कॉस्ट होनी चाहिए लिथियम आयन बैटरी। तो ये इसरो डेवलप करेगा भेल के साथ मिलके, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड जो महारत्न कंपनी है। और भेल के सीईओ बहुत पूछते हैं एग्जाम में, अतुल सोबती, अतुल सोबती हैं भेल के सीईओ और भेल का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में।
इनमें से कोलकाता क्लास स्टेल्थ, स्टेल्थ मतलब जो छुप के वार करता है, गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर शिप कौन सा है जो जिसने अभी अपनी पहली यात्रा भरी? तो बताइए, भारत का ये पहला, भारत का ये छुप के वार करने वाला अगर मिसाइल डिस्ट्रॉयर है, अगर कोई हम पे मिसाइल छोड़ता है तो ये उसे हवा में ही तबाह कर देगा। इसका नाम है आई एन एस चेन्नई। इसे चेन्नई के तट पे रखा गया है और सी आर प्रवीण नायर ये हैं, कैप, कैप्टन सी आर कम प्रवीण नायर, उनकी निगरानी में ये काम करेगा। बहुत ही ताकतवर ये जहाज है भारत का, I N S Chennai. International day for monuments and sites और वर्ल्ड हेरिटेज डे ये कब मनाते हैं? वर्ल्ड हेरिटेज डे भी बोलते हैं, यूनेस्को मनाता है इसे। दुनिया की जो सांस्कृतिक धरोहर हैं, जो इमारतें हैं, जैसे भारत में भी बहुत सारी हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, तो इसके लिए एक दिन मनाया जाता है। भारत में पैंतीस हैं अभी, याद रखिए, पिछले साल तक बत्तीस थी, तीन और ऐड कर दी थी। जैसे चंडीगढ़ का जो सरकारी बिल्डिंग है वो था, तो इस तरह की कई सारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट तीन ऐड कर दी थी। तो टोटल हमारी भारत के अंदर है पैंतीस, दुनिया में तो हज़ार से ज़्यादा है। तो अट्ठारह अप्रैल को मनाते हैं। और यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है, जो फ्रांस की राजधानी है। उन्नीस सौ तिरासी में ये स्टार्ट किया गया था वर्ल्ड हेरिटेज डे। केंद्र सरकार ने इनमें से डिसाइड करा है कि वो जो स्टॉक लिमिट है, शुगर ट्रेडर्स यानी जो चीनी के व्यापारी हैं, उनकी स्टॉक लिमिट बढ़ा देगा। तो कितने महीने से बढ़ाएगा जो स्टॉक लिमिट है, यानी कितने पैसे तक, कितने आ, अब इसमें मनी एक फैक्टर है, लेकिन यहाँ पे ड्यूरेशन किया गया है, यानी कितने और महीने तक जो शुगर के व्यापारी हैं, चीनी के व्यापारी हैं, वो शुगर को स्टॉक करके रख सकते हैं, उसको अपने गोदामों में भर के रख सकते हैं। तो ये बढ़ा दी है लिमिट छः महीने तक, अक्टूबर 2017 तक कर दी है ये, अक्टूबर 2017। केंद्र सरकार ने डिसाइड करा है कि इनमें से कौन सा एयरपोर्ट है जिसे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के नाम पे रखा जाएगा, उसका नाम कौन सा एयरपोर्ट है ये? तो ये है आगरा का एयरपोर्ट। अब इसमें दो चीज़ें और याद रखनी है। गोरखपुर का जो एयरफोर्स स्टेशन है, गोरखपुर का एयरफोर्स स्टेशन, उसको महायोगी गोरखनाथ जी के नाम पे उसका नाम रखा जाएगा। और जो विकलांग कल्याण विभाग है उसका नाम अब हो जाएगा दिव्यांग जन सशक्तिकरण विभाग। तो ये कुछ परिवर्तन किए गए हैं। और आप जानते हैं जो विकलांग है उसके लिए शब्द दिया था दिव्यांग हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। इनमें से कौन से बैंक का डेटा सेंटर है जो भारत देश का पहला डेटा सेंटर बना है, जो प्लेटिनम रेटेड प्रोजेक्ट जिसे डिक्लेयर कर दिया गया है IGBC green data centre rating system के द्वारा। तो अपने बहुत ही तकनीकी एक्सीलेंस के लिए ये इसे दिया गया है, प्लेटिनम रेट किया गया है। ये है आईसीआईसीआई बैंक का डेटा सेंटर और ये हैदराबाद के अंदर है। और आईसीआईसीआई बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। इसकी जो इसकी जो चेयरमैन है वो हैं चंदा कोचर, चंदा कोचर या प्रेसिडेंट कह सकते हैं या आप चेयरमैन कह सकते हैं। आईसीआईसीआई बैंक भारत का सबसे बड़ा प्राइवेट बैंक है।
वन पार्ट वुमेन नाम की एक नॉवल है, ये लिखी गई है, इसके ऑथर कौन है? ये पेरुमल मुरुगन की जो नॉवल है माधो रूबागान, इसका ट्रांसलेशन है। इसे साहित्य अकेडमी 2016 ट्रांसलेशन प्राइज इन इंग्लिश के लिए चूज किया गया है। तो इसको किसने ट्रांसलेट किया है, किसने लिखा है? इसको लिखा है अनिरुद्ध, अनिरुद्ध वासुदेवन ने। सागर बहेती ये भारत के पहले विजुअली इंपेयर्ड रनर बने हैं, जिन्होंने एक इनमें से रेस है उसमें पार्टिसिपेट ही नहीं किया, उसे फिनिश भी करा। तो ये देख नहीं सकते, विजुअली इंपेयर्ड है। और ये रेस कौन सी है? बयालीस पॉइंट वन सिक्स किलोमीटर, यानी बयालीस किलोमीटर से ज़्यादा की भी रेस है ये। और चार घंटे से थोड़े से ज़्यादा समय में इन्होंने इस रेस को ख़त्म कर दिया। चार घंटे में बयालीस किलोमीटर ये दौड़ गए। और इन, ये रेस है बॉस्टन मैराथन। याद रखिए ये जो छह वर्ल्ड मैराथन है उनमें से एक है। अट्ठारह सौ सत्तानवे में स्टार्ट हुई थी, इतनी पुरानी रेस है ये। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने अनाउंस करा है कि वो एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर देगी जितने भी इस राज्य के नागरिक हैं उन्हें, जो अट्ठारह से सत्तर के एज ग्रुप के अंदर आते हैं, उन्हें एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर प्रदान किया जाएगा। इसमें अगर एक्सीडेंटल डेथ हो गई तो फिर दो लाख रुपए का मुआवजा मिलेगा और बारह रुपये सिर्फ प्रीमियम देना होगा पर ईयर। जो आपका अकाउंट है उसमें से ऑटोमेटिक ये कट जाएगा, बारह रुपये सिर्फ पर ईयर। और ये प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना स्कीम के अंडर किया जाएगा। तो ये राज्य है हरियाणा। हरियाणा के गवर्नर हैं कप्तान सिंह सोलंकी और मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर। प्रधानमंत्री Narendra Modi UN Vesak day celebrations उन्होंने उसका उद्घाटन किया। तो ये सेलिब्रेशन कहाँ पे ये होंगी, अभी किया नहीं है, अभी होंगी। ये होंगी कोलंबो में, श्रीलंका के अंदर है कोलंबो, और श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनेपुरी कोट्टे। ये चौदहवां अध्याय होगा वैसाख डे का और इसका थीम होगा Buddhist teaching for social justice and sustainable world peace, यानी दुनिया में जो टिकाऊ शांति है और जो सामाजिक न्याय है उसके लिए बुद्धिज्म की टीचिंग, बुद्ध धर्म की टीचिंग। और बुद्धिस्ट कैलेंडर में बहुत इंपॉर्टेंट डे होता है जिसे बोलते हैं वैसाख, क्योंकि इस दिन जो बुद्ध भगवान है उनका जन्म हुआ था, बुद्धिज्म के फाउंडर लॉर्ड बुद्धा का जन्म हुआ था और उनकी यादगार में, याद में मनाया जाता है। और इसके अलावा उन्हें जो एनलाइटनमेंट मिला था, सत्य की खोज उन्होंने की थी, मोक्ष उन्हें मिला था, और उनकी जो डेथ थी पासिंग डे उन पे, तो तीनों की याद में ये मनाया जाता है। इसको बोलते हैं वैसाख डे। भारत ने अभी अभी कितने रुपए की धनराशि कमिट की है United Nations Department of Political Affair for electoral support to the member states के लिए? ये जो संयुक्त राष्ट्र संघ का डिपार्टमेंट है political affairs for electoral support to the member states के लिए भारत कितना पैसा डोनेट करेगा? ये भारत का दूसरा कंट्रीब्यूशन है। ये बना था डिपार्टमेंट 1991 में, तो भारत देगा ढाई lakh dollar, two lakh fifty thousand dollar.
इनमें से किस व्यक्ति को एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस का नया मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ अपॉइंट किया गया, नियुक्त किया गया है? इनका नाम है विनय शाह और ये रिप्लेस करेंगे सुनीता शर्मा को। साइंटिस्ट ने अभी अभी एक मोस्ट हैबिटेबल एक्सोप्लैनेट खोजा है। हैबिटेबल मतलब उस पर जीवन संभव है और इसको इन्होंने कहा है रॉकी सुपर अर्थ, यानी कि ये एक अर्थ की तरह है, सुपर अर्थ है ये। रॉकी मतलब चट्टान सहित है ये, और इसको इन्होंने नाम दिया है L H S one one four zero B. तो ये धरती से कितना दूर है? ये धरती से थर्टी नाइन लाइट ईयर दूर है, उनतालीस लाइट ईयर धरती से प्रकाश वर्ष दूर है। और एक प्रकाश वर्ष उतना डिस्टेंस होता है जितना बिजली ट्रेवल कर, जितना लाइट ट्रेवल करती है एक साल में। और three point two six light year को बोलते हैं one parsec, one parsec. Massachusetts Institute के वैज्ञानिकों ने ये किया है। सरकार ने फाइनलाइज करा है एक multi sectoral national action plan, जिससे एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को कम किया जा सकता है। तो इसको क्या डिक्लेरेशन इसको नाम दिया है मिनिस्टर्स ने? इसको कहा गया है Delhi declaration. Anti microbial resistance होती है अगर आपको कोई बीमारी हो जाती है, आप उसकी दवाई खाते हैं पर दवाई काम नहीं करती, क्योंकि उसमें जो माइक्रोब्स होते हैं, जो कीटाणु होते हैं, वो उस दवाई से लड़ना सीख जाते हैं, उसे बोलते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। तो दवाई काम नहीं करती तो इससे मृत्यु आसानी से हो जाती है, जैसे खासकर ट्यूबरक्लोसिस वगैरह में ये देखा जाता है। तो दिल्ली डिक्लेरेशन इसको नाम दिया गया है। और हमारे जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो है जेपी नड्डा। अभी अभी एक स्टेट लेवल मॉक एक्सरसाइज हुई फॉरेस्ट फायर के ऊपर उत्तराखंड में। इसे किसने कंडक्ट किया था? यानी उत्तराखंड के जो, उत्तराखंड को देवभूमि बोलते हैं, उत्तराखंड के जो जंगल हैं उनमें अगर आग लग जाए तो उसे कैसे निपटा जाए, इस पर एक एक्सरसाइज हुई, इसे कंडक्ट कराया नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने, यानी एनडीएमए ने। तो ये पूछा था किसने कंडक्ट कराया था, एनडीएमए ने कंडक्ट कराया। उत्तराखंड में अभी अभी भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, त्रिवेंद्र सिंह रावत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और उत्तराखंड आप जानते हैं इसकी राजधानी है देहरादून। भारत ने अभी अभी एमओयू साइन करा है कौन से देश के साथ? ये दोनों एक दूसरे में कॉपरेट करेंगे, आपसी सहयोग करेंगे शिप बिल्डिंग के अंदर। शिप बिल्डिंग में भारत ने साइन किया है, ये झंडा कौन से देश का है आप जानते ही हैं, साउथ कोरिया के साथ। साउथ कोरिया की जो हेड of स्टेट थी पार्क गुइन हाई, उन्हें हटा दिया गया है। सैमसंग कंपनी के जो बड़े-बड़े करप्शन के स्कैंडल थे उनमें इनका नाम आया है, इनको हटा दिया गया है। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिए, यानी जो इस देश में नई अब हेड of स्टेट बनेगी, नई प्रेसिडेंट बनेगी। इसके अलावा साउथ कोरिया की राजधानी है सियोल। इनमें से किस व्यक्ति को रेलवे का नया फाइनेंशियल कमिश्नर अपॉइंट किया गया है, नियुक्त किया गया है? रेलवे के नए फाइनेंशियल कमिश्नर हैं बी एन मोहपात्रा और हमारे रेलवे के कैबिनेट मिनिस्टर हैं सुरेश प्रभु।
इनमें से कौन सी एयरलाइन है जो पहली एयरलाइन बनी जिसने एक real time satellite tracking system को यूज़ किया अपनी फ्लाइट्स को मॉनिटर करने के लिए? यानी कि जो प्लेन है, अगर प्लेन उड़ता है कहीं पे तो पता चल जाएगा इस वक्त कहाँ पे है, तो उसको बोलते हैं real time satellite tracking system. ये किया है अभी अभी बिल्कुल लेटेस्ट मलेशियन एयरलाइंस ने, मलेशियन एयरलाइन ने। इनमें से कौन से राज्य ने अभी अभी मनाया ये त्यौहार? महाबिसुब संक्रांति, जिसे पन्ना संक्रांति भी कहते हैं, ये अभी अभी मनाया उड़ीसा ने, और इसको उड़ीसा का नया साल भी बोलते हैं, पन संक्रांति या महाबिसुब संक्रांति। वर्ल्ड हीमोफीलिया डे हम कब मनाते हैं? हीमोफीलिया डे खून का विकार होता है। हीमोफीलिया बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये डिजीज़ है, ब्लड डिसऑर्डर है, क्लॉटिंग फैक्टर डिसऑर्डर है। इसमें हीमोफीलिया फैक्टर जो होता है उसकी कमी हो जाती है, तो खून अगर आपको निकले तो फिर रुकेगा नहीं। ये इनहेरिटेड ब्लीडिंग डिसऑर्डर होता है, जेनेटिक होता है। तो ये मनाया जाता है 17 अप्रैल को। इनमें से कौन सा ऑल इंडिया रेडियो है जिसे हम आकाशवाणी बोलते थे पहले ऑल इंडिया रेडियो को, इनमें से कौन से, कौन सा ऑल इंडिया रेडियो है जिसे लेल्ट स्पेशल अवार्ड मिला है 2017 का? ये मिला है A R A I R Aizawl, all India radio Aizawl को। आइजवाल किसकी राजधानी है? Mizoram. India licensing expo I L E 2017, ये इंडिया का पहला ब्रांड लाइसेंसिंग शो है, तो ये कहाँ पे आयोजित किया गया? इंडिया का पहला ब्रांड लाइसेंसिंग शो जिसे नाम दिया गया इंडिया लाइसेंसिंग एक्सपो। यह इसमें 100 से ज़्यादा कंपनियों ने हिस्सा लिया, विदेशी कंपनियां भी इसमें थी, और लाइसेंस इंडिया ने ऑर्गेनाइज किया था मुंबई के अंदर। सरकार इनमें से पुराने जो पावर प्रोजेक्ट हैं उनको रिप्लेस कर रही है नए energy efficient super critical plant से। तो कितने क्षमता वाले पुराने प्रोजेक्ट हैं वो रिप्लेस किए जाएंगे, उनको बदला जाएगा और उनकी जगह नई तकनीक लगाई जाएगी जिससे बिजली की बचत हो सके और एफिशिएंसी बढ़ सके। तो पुराने 7.7 गीगा वाट के प्रोजेक्ट रिप्लेस किए जाएंगे और जो नए प्लांट लगाए जाएंगे वो जनरेट करेंगे 18.5 गीगा वाट। ये आपको याद रखना है। Minister of new and renewable energy, तो हमारी जो जैविक ऊर्जा, कोयला, बिजली मंत्री हैं पीयूष गोयल, उन्होंने अभी अभी उद्घाटन किया कितने विंड पावर प्लांट का जिसे नेल्को ने बनाया है। नेल्को ने बनाया है, टोटल कितने प्लांट हैं, इनकी टोटल क्षमता है 198 मेगावाट और इनमें से 2 लगाए जाएंगे राजस्थान में, एक महाराष्ट्र में, एक आंध्र प्रदेश में, तो टोटल है 4 और इनको बनाया है नालको ने। रिवर पायरेसी का ये पहला केस सामने आया है। इसमें कनाडा में कौन सी रिवर है जो सिर्फ 4 दिनों में ये डिसअपियर हो गई, अचानक गायब हो गई ये नदी, क्योंकि इसका जो, इस, जिस हिमनद से निकलती है, जिस ग्लेशियर से निकलती है, उसका पूरा जो रास्ता है वो चेंज हो गया, क्योंकि ये ग्लेशियर पिघलने की वजह से। इसको बोलते हैं रिवर पायरेसी। इसका पहला केस सामने आया है। इस नदी का नाम है स्लिम्स रिवर। कनाडा के प्रधानमंत्री हैं जस्टिन ट्रूडो, ये आप याद रखिए। कनाडा की राजधानी है ओटावा।
इनमें से कौन बड़ी हस्ती हैं, पर्सनैलिटी हैं जो national mission for clean Ganga, Ganga सफाई के लिए जो नमामि गंगे प्रोग्राम चल रहा है, national mission for clean Ganga, वो एक मेगा बड़ा, बहुत बड़ा कैंपेन चलाने वाली है जिससे लोगों को गंगा में जो प्रदूषण हो रहा है उसके बारे में जागरूक किया जा सके। तो उसका ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाया जाएगा? उसके ब्रांड एम्बेसडर होंगे मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर जी। इनमें से कौन सा गांव है महाराष्ट्र में जिसे हम बोलते हैं पुस्तकांच गांव? ये भारत का पहला गांव बना बुक्स का। और वैसे आज बता देता हूं, आज 23 अप्रैल है, यानी कि आज वर्ल्ड बुक डे है। वर्ल्ड बुक डे है आज, ये भी याद रखिए। तो किताबें जितनी हो सके पढ़िए, क्योंकि आप किताब तो खरीद सकते हैं, ज्ञान नहीं खरीद सकते, तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो दुनिया, ये भारत का पहला विलेज of बुक्स बना है पंचगनी। पंचगनी है इसका नाम, और ये महाबलेश्वर में है, महाराष्ट्र के अंदर। फ्लिपकार्ट ने इनमें से, अम, किसको अपॉइंट किया है, कौन सी कंसल्टिंग फर्म को अपॉइंट किया है स्नैपडील को एक्वायर करने के लिए? ये फर्म फ्लिपकार्ट को कंसल्टिंग प्रोवाइड करेगी। इसका नाम है गोल्डमैन सैक्स। गोल्डमैन सैक्स। और फ्लिपकार्ट के जो सीईओ हैं वो हैं कल्याण कृष्णमूर्ति। और फ्लिपकार्ट ने अभी-अभी काफ़ी बड़ी फंडिंग रेज की है बहुत सारी कंपनियों से, जैसे माइक्रोसॉफ्ट, टेंसेंट वगैरह। ये भी याद रखना है आपको। फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। और जो स्नैपडील है, इस कंपनी के सीईओ हैं कुणाल बहल। कुणाल बहल। भारतीय एयरफोर्स का ऑपरेशन बम्बी बकेट ये कौन से जगह वाइल्ड फायर्स को रोकने के लिए कैरी आउट किया जा रहा है? वाइल्ड फायर मतलब जो जंगल में आग लग जाती है उसको रोकने के लिए ऑपरेशन बम्बी बकेट लॉन्च किया गया है माउंट आबू के अंदर। माउंट आबू, इसमें, अ, जो बकेट हैं लगभग 144 ऐसे इंडियन एयरफोर्स के जहाज हैं जो, अ, लगभग 144 शटल हैं जो लगभग 4 लाख लीटर पानी, अ, वाइल्ड फायर्स को बुझाने के लिए यूज़ करेंगे माउंट आबू राजस्थान के अंदर। IIT board, Indian Institute of Technology board ने इनमें से कितना quota supernumerary seats for women का अप्रूव किया है फेज मैनर में? ये स्टार्ट होगा 2018 से। तो टोटल जो कोटा है अभी 14% का अप्रूव कर दिया है और 20% ये हो जाएगा 2026 में। और याद रखिए आईआईटीज़ में 2016 में 8% वुमेन सिर्फ उन्होंने दाखिला लिया था। और जो सुपर न्यूमररी सीट्स हैं महिलाओं के लिए हर साल अलग-अलग डिसाइड की जाएंगी। इनमें से किस व्यक्ति ने इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी बोर्ड का होल टाइम मेंबर पद अभी उसका चार्ज लिया, उस पर यह नई नियुक्ति की गई है। Insolvency and bankruptcy board of India का नया होल टाइम मेंबर बने हैं मुकुलिता विजयवर्गीय। मुकुलिता विजयवर्गीय।
वर्ल्ड आर्ट डे ये हम हर साल सेलिब्रेट करते हैं 15 अप्रैल को, और ये दिवस डिक्लेयर किया गया था इंटरनेशनल एसोसिएशन of आर्ट द्वारा। इनमें से कौन से महान आर्टिस्ट का बर्थडे उसके ऑनर में, इनका नाम है Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci ने बहुत सारी इंपॉर्टेंट पेंटिंग्स बनाई हैं, जैसे मोनालिसा। और लियोनार्डो डा विंसी की याद में ये जो मनाया जाता है वर्ल्ड आर्ट डे, पहली बार 2012 में मनाया गया था। इनमें से कौन सा देश है जो 2017 का ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल होस्ट कर रहा है? ये होस्ट किया जाएगा चेंगडू में, जो कि है सिचुआन प्रोविंस के अंदर। तो ये देश है चाइना। चाइना ब्रिक्स का मेंबर है और चाइना के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। चाइना की करेंसी है युआन रेनमिनबी और चाइना की राजधानी है बीजिंग। पहला ये फिल्म फेस्टिवल नई दिल्ली में मनाया गया था 2016 के अंदर। नोरा चोपड़ा, इनका निधन हो गया, तो ये क्या थे मशहूर? नोरा चोपड़ा थे मशहूर पत्रकार, सो आंसर है जर्नलिस्ट। ये क्वेश्चन है ओबिचुअरी से डायरेक्ट। इनमें से आ, किसको मिला है गोल्डन पीकॉक अवार्ड 2017 इनोवेटिव प्रोडक्ट या service की कैटेगरी में? इनोवेशन मतलब होता है जब आप कुछ नई चीज करते हैं हटके, उसको बोलते हैं इनोवेशन। तो इनोवेटिव प्रोडक्ट या service कैटेगरी में इनमें से किस कंपनी को मिला है गोल्डन पीकॉक अवार्ड? ये कंपनी है Gujarat Narmada valley fertiliser and chemical limited. तो इन्होंने जो कैशलेस टाउनशिप मॉडल है उसमें काफ़ी अच्छा काम किया है और सत्ताईसवां world congress Dubai global convention का जो हुआ था वहाँ पे इन्हें ये प्राइज़ दिया गया। पेमेंट टेक्नोलॉजी कंपनी फिनोपेटेक, ये एक पेमेंट टेक्नोलॉजी कंपनी है, इसका नाम है फिनोपेटेक। ये नाबार्ड की मदद करेगी रूरल बैंक डिजिटाइजेशन ड्राइव में, यानी जो रूरल बैंक है उनको डिजिटल बनाया जाएगा। कितने राज्यों के अंदर नाबार्ड ये काम करेगा? टोटल राज्य हैं पांच और ये राज्य हैं हरियाणा, मध्य प्रदेश, बिहार, गुजरात और महाराष्ट्र। इनमें 5000 आधार एनेबल्ड माइक्रो एटीएम भी फिट किए जाएंगे। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने डिसाइड किया है कि वो बनाएंगे बुक बैंक्स स्कूल्स के अंदर, जिससे जो वेस्टेज है वो कम हो पेपर की और जो स्टूडेंट हैं उनकी मदद की जा सके, जो नीडी स्टूडेंट हैं जिनके पास बुक्स नहीं है उसके लिए बुक बैंक्स बनाए जाएंगे। तो ये डिसाइड किया एजुकेशन डिपार्टमेंट ने, पंजाब की एजुकेशन मिनिस्टर अरुणा चौधरी, तो ये किया जाएगा पंजाब के अंदर। इनमें से कौन से भारतीय खिलाड़ी हैं जो हाईएस्ट रैंक्ड इंडियन बन गए हैं मेन सिंगल्स में लेटेस्ट डब्ल्यू बी एफ रैंकिंग्स में, यानी हाईएस्ट रैंक्ड इंडियन प्लेयर कौन है अभी वर्ल्ड के अंदर लेटेस्ट बी डब्ल्यू एफ रैंकिंग में? इनका नाम है अजय जयराम और अजय जयराम वर्ल्ड में है तेरहवें नंबर पे, ये आपको याद रखना है। और दो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो रहे हैं भारत के, एक तो किदम्बी श्रीकांत, किदम्बी श्रीकांत का नंबर है 21 और बी साई प्रणीत का नंबर है 22। साइना नेहवाल अगर महिलाओं की बात करूं तो वो एट्थ हैं, पीवी सिंधु हैं थर्ड, ये बिल्कुल लेटेस्ट रैंकिंग है। और जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है इसका हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर में, जो मलेशिया की राजधानी है। इनमें से भारत के कौन से बहुत महान एक्टर को Raj Kapoor life time achievement award के लिए उनका नामांकन किया है महाराष्ट्र की सरकार ने। ये Raj Kapoor life time achievement award से सम्मानित किए जाएंगे और इनका नाम है सायरा बानू। सायरा बानू दिलीप कुमार जी की पत्नी हैं और बहुत बड़ी-बड़ी फिल्मों में ऑलरेडी काम कर चुकी हैं। और एक बात और, विक्रम गोखले, इन्हें मिलेगा V Shantaram life time achievement award और एक V Shantaram special contribution award मिलेगा अरुण नालावाड़े को। और ये चौवनवा Maharashtra state Marathi film festival जब होगा उसमें ये अवार्ड इन्हें दिए जाएंगे। और एक Raj Kapoor special contribution award भी मिलेगा, वो मिलेगा जैकी श्रॉफ को। अभी अभी चार डाक जो स्टैंप होती हैं, ये बहुत ही रेयर स्टैंप है जिन पे महात्मा गांधी जी का फोटो है, इनकी नीलामी की गई। तो ये कितने रुपए में इन्हें एक ऑस्ट्रेलिया के व्यक्ति ने खरीदा। ये जो स्टैंप इनकी नीलामी हुई, इनको पाँच लाख और पाँच लाख पाउंड में खरीदा गया है। सो आंसर है ए, पाँच लाख पाउंड। ये लोगो है पाउंड का। टेक्सटाइल इंडिया 2017, ये पहला भारत का पहला global business to business B to B event होगा हमारे देश के अंदर। कहां पर आयोजित किया जाएगा ये? इसका नाम रखा गया है टेक्सटाइल इंडिया 2017। इसको आयोजित किया जाएगा गुजरात की राजधानी गांधीनगर में 30 जून को। इसमें लगभग 2500 इंटरनेशनल जो बायर हैं, खरीदार हैं और 1000 से ज़्यादा इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एग्जीबिटर वो हिस्सा लेंगे। इनमें से कौन से पूर्व भारतीय क्रिकेट खिलाड़ी हैं जिन्हें आईसीसी ने अपने कमेंटेटर के तौर पर उनका नाम लिया है? अभी आईसीसी में कमेंट्री करेंगे। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जो इंग्लैंड और वेल्स में होने वाली है, उसमें आईसीसी की तरफ से ये कमेंटेटर होंगे। इनका नाम है सौरव गांगुली, जो भारत के पूर्व कप्तान हैं, सौरव गांगुली। इसके अलावा और भी खिलाड़ी हैं जिनका नाम आईसीसी ने दिया है, जैसे रिकी पॉन्टिंग है ऑस्ट्रेलिया के, ब्रेंडन मैकुलम ये है न्यूजीलैंड के, कुमार संगकारा हैं श्रीलंका के और ग्रैम स्मिथ हैं साउथ अफ्रीका के। देवेंद्र कुमार शर्मा, इन्हें किस चीज का नया चेयरमैन बनाया गया है? कौन सी संस्था, बोर्ड या ऑर्गेनाइजेशन का चेयरमैन बने हैं? ये बने हैं भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड के chairman. Bhakra Beas management board. Beas जो नदी है ये इंडस नदी की one of the five tributaries है, जो मुख्य पांच ट्रिब्यूटरी हैं उनमें से एक है। तीन साल के लिए ये बने हैं chairman. Reserve bank of India ने बैंक्स को ये परमिशन दी है कि वो कितने percent real estate investment trust या इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट में अपने यूनिट कैपिटल का कितने परसेंट इन्वेस्ट कर सकते हैं मैक्सिमम। तो जो RBI की लिमिट है वो कितनी है? इससे इंफ्रास्ट्रक्चर जो सेक्टर है, खासकर रियल एस्टेट सेक्टर वगैरह अभी बहुत पीछे चल रहे हैं, बहुत मंदी चल रही है रियल एस्टेट में और इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर भी, तो उसमें वृद्धि आएगी, उसमें उछाल आ सकता है। तो ये इन्होंने लिमिट दी है टेन परसेंट। तो अब बैंक्स दस परसेंट तक अपने यूनिट कैपिटल का इन्वेस्ट कर सकते हैं रियल एस्टेट और इंफ्रास्ट्रक्चर में।
अमरीकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने जो एच वन बी वीज़ा के प्रोसीजर हैं उनको टाइट कर दिया है, तो इस एग्जीक्यूटिव ऑर्डर को नाम क्या दिया गया है? मतलब डोनाल्ड ट्रंप ने जो कहा है कि एच वन बी वीज़ा अब उसको हम और सख्त बनाएंगे, तो इसको नाम क्या दिया गया है? इसको नाम दिया गया है buy American and hire American, यानी अमेरिका के लोगों को ही नौकरियां दी जाएं, अमेरिका के लोगों को ही हायर किया जाए। तो इसलिए अब जो दूसरे खासकर चाइना और इंडिया के जो लोग हैं उन पर काफ़ी प्रभाव पड़ेगा एच वन बी वीज़ा को सख्त करने का। डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिकन पार्टी के हैं, ये याद रखिए, और प्रेसिडेंट हैं, president of the United States, short में बोलते हैं पोटस। डोनाल्ड ट्रंप की पत्नी का नाम है मेलानिया ट्रंप और बेटी का नाम है इवांका ट्रंप। ये मैं आपको तीन चार बार बता चुका हूँ, पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बेटी है इवांका, पत्नी है मेलानिया। और अमेरिका में जो राष्ट्रपति की पत्नी है उसे बोला जाता है फर्स्ट लेडी। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने सोशल सिक्योरिटी योजना को इंट्रोड्यूस करा है, जिसमें पांच अलग-अलग बेनिफिशियरी स्कीम स्टार्ट की गई हैं वर्कर्स के लिए, वो वर्कर, वो मजदूर जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम करते हैं या फिर जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, उन मजदूरों के लिए। तो पांच पांच स्कीम स्टार्ट की हैं और ये की हैं अभी अभी, जिस इससे पांच करोड़ लोगों को लगभग फायदा पहुंचेगा। वेस्ट बंगाल ने ये स्टार्ट किया है। सो आंसर है वेस्ट बंगाल। तृणमूल कांग्रेस की सरकार है वहां पे और ममता बनर्जी वहां की मुख्यमंत्री हैं। हमारी कैबिनेट ने अभी अभी इलेक्शन कमीशन का प्रपोजल था कि वीवीपैट मशीन खरीदी जाए, लगभग तीन हजार एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। दो हज़ार उन्नीस में आम चुनाव होंगे, जब पाँच साल पूरे हो जाएंगे सरकार के, तब जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यूज होंगी वो होंगी वीवीपैट मशीन, और ये वोटर वेरीफाइबल होंगी और इनमें एक पेपर भी निकलेगा साथ में। तो आपको ये बताना है कि इनमें कितनी मशीन खरीदी जाएंगी इलेक्शन कमीशन के द्वारा जो हमारे कैबिनेट ने अप्रूव कर दी है। तो ये खरीदी जाएंगी सोलह लाख मशीन। और एक बात और याद रखिए, जब आप इस मशीन में वोट डालने के लिए बटन दबाएंगे तो सात सेकंड तक आपको ये दिखाई देगा कि आपने कौन सी पार्टी के लिए वोट किया है, एक पेपर स्लिप के ऊपर। पहली बार इनमें से कौन सा बॉट प्लेटफॉर्म है जिसने लॉन्च किया है इंटरबॉट। इंटरबॉट एक bot to bot communication platform है, यानी बॉट मतलब होता है रोबोट, तो दो रोबोट आपस में बात कर पाएंगे इससे। इसका नाम है इंटरबॉट। तो ये किसने लॉन्च किया इंटरबॉट? इसको लॉन्च करने वाली कंपनी है गपशप। गपशप। इससे जो रोबोट है उनमें जो ह्यूमन बींग्स हैं उन जैसी ताकतें आ जाएंगी, जिससे वो आपस में कर पा, आपस में कम्युनिकेट कर पाएंगे, संचार कर पाएंगे। और जो ये गपशप कंपनी है इसके फाउंडर हैं बीरुड शेठ, बीरुड सेठ, और इसका हेडक्वार्टर है अमेरिका में सैन फ्रांसिस्को में। इनमें से किसे शंभवी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है अपने समाज में परिवर्तन के लिए, समाज में जो सोशल वर्क है वो करने के लिए, समाज सेवा के लिए? इनका नाम है हरिशंकर रावत। हरिशंकर रावत। और ये जो अवार्ड है ये दो हज़ार चौदह में शुरू किया गया था ईला पांडा फाउंडेशन के द्वारा। इन्होंने उड़ीसा के अंदर जो वहाँ का जिला है जिसे बोलते हैं कंधामल, कंधामल डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत काम किया है समाज सुधार के लिए।
रिजर्व बैंक of इंडिया ने एक सुपरवाइजरी कॉपरेशन पैक्ट साइन किया है, एक करार किया है इंफॉर्मेशन शेयरिंग के लिए, जिससे जो इंफॉर्मेशन है उसको आसानी से शेयर किया जा सके। इसके लिए तो किसके साथ किया है, कौन से देश के बैंक के साथ किया है? इन्होंने ये किया है भूटान के royal monetary authority of Bhutan के साथ। दोनों आपस में सहयोग करेंगे, एक दूसरे को इंफॉर्मेशन देंगे। और एक और के साथ किया है bank of Guyana. Total 40 MOU sign किए हैं RBI ने, बैंक of गयाना। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने जो सर्कस में पहले जो जोकर काम करते थे, सर्कस में जो आर्टिस्ट थे, उनको पेंशन देने का निर्णय लिया है? और इसमें टोटल जो खर्चा आएगा वो आएगा one point one three crore, एक करोड़ तेरह लाख रुपए। तो ये जो सर्कस के मजदूर हैं, सर्कस के जोकर हैं, उन्हें मुआवजा मिलेगा, पेंशन मिलेगी। ये डिसाइड किया है केरल की सरकार ने। केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनरई विजयन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनॉग्रेट किया phase one link to pipeline canal, जो सौराष्ट्र नर्मदा अवतरण इरिगेशन यानी सोनी प्रोजेक्ट का। तो कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये किया? ये किया सौराष्ट्र के बोटाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर। और 12,000 करोड़ रुपए का ये प्रोजेक्ट है। 115 डैम जो है उनमें पानी इसमें पंप किया जाएगा। 115 डैम जो सूखे पड़े हैं और इससे किसानों को राहत मिलेगी। तो इसके चार फेज हैं। आप ये हमारा एक वीडियो भी है इस पर सोनी प्रोजेक्ट, आप उसको जरूर देखिए। M H R D, M H R D ने एक पोर्टल लॉन्च किया है और एक मोबाइल ऐप लॉन्च करी है। कौन सी स्कीम के लिए की है ये आपको बताना है। तो इन्होंने एक की है राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, जिसे बोलते हैं रूसा। और इसके साथ साथ इन्होंने एक बुक भी लॉन्च करी है जिसको बोलते हैं डिजिटल लॉन्च of प्रोजेक्ट्स, राष्ट्रीय उच्चता शिक्षा अभियान, उच्चतर शिक्षा अभियान। टोटल 17 रूसा यानी राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान के प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए हैं। तो ये आपको याद रखना है। एमएचआरडी होता है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ministry of human resource development. और हमारे एचआरडी मिनिस्टर आप जानते ही हैं प्रकाश जावड़ेकर। अभी अभी वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट हैं जिम योंग किम और इसकी सीईओ हैं क्रिस्टीना जॉर्जिएवा। क्रिस्टीना जॉर्जिएवा, इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। वर्ल्ड बैंक के हिसाब से भारत की इकोनॉमी कितना ग्रो करेगी 2017-2018 में, यानी फाइनेंशियल ईयर 2018 में, 1 april 2017 से 31 मार्च 2018 तक हमारी इकोनॉमी ग्रो करेगी वर्ल्ड बैंक के हिसाब से 7.2%। और अगले साल यानी 2018-2019 में हम ग्रो करेंगे 7.5% और फाइनेंशियल ईयर 2020 यानी 2019 से 2020 में हम ग्रो करेंगे 7.7%। तो ये है अगले तीन सालों का। इस साल 7.2, अगले साल 7.5, अगले साल 7.7। पहली बार एक see through coach, see through coach मतलब एक ऐसा रेल का डिब्बा जो पारदर्शी है, या आप इसकी फोटो भी देख सकते हैं, इसमें सब कुछ आप बाहर देख सकते हैं, पूरा डब्बा पारदर्शी है। तो ये इस तरह का डब्बा, इसका विमोचन किया, उद्घाटन किया सुरेश प्रभु ने। तो ये विशाखापट्टनम और अराकू वैली हिल स्टेशन पे रन करेगा।
इसका नाम क्या है? विशाखापट्टनम से, विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में, वहाँ से अरक्कू घाटी तक ये जाएगा। इस डब्बे का नाम क्या है? इसका नाम रखा गया है विस्ता डोम। 128 किलोमीटर की यात्रा करेगा रेल की ये, और इसमें काफ़ी खर्चा हुआ है। एक डब्बे को बनाने का खर्चा हुआ है लगभग साढ़े तीन करोड़ के आसपास। चालीस लोग बैठ सकते हैं इस डब्बे के अंदर। दुनिया के सबसे बूढ़े व्यक्ति, और ये आखिरी व्यक्ति थे जो 19वीं शताब्दी में जिन्होंने जन्म लिया था, इनका भी अभी निधन हो गया, तो इनका नाम क्या है? तो ये 117 साल के थे, इनका नाम है एम्मा मोरानो। एम्मा मोरानो। नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में। नासा का एक स्पेसक्राफ्ट है, अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन तक जाने वाला जो शटल बोलते हैं वो है कैसिनी। इसने कुछ ऐसे नमूने देखे हैं हाइड्रोथर्मल वेंट के, किस इनमें एक सैटर्न जो शनि ग्रह है उसके कौन से मून के ऊपर, तो ये शनि ग्रह जो है आप जानते हैं इस पे रिंग्स भी हैं, शनि ग्रह का एक मून है और उस मून के समुद्र तल पे हाइड्रोथर्मल वेंट के नमूने मिले हैं, उसकी सबूत मिले हैं नासा के कैसिनी स्पेसक्राफ्ट को। तो आपको यह बताना है उस मून का क्या नाम है जहाँ पर ये नमूने मिले हैं शनि ग्रह के। उस मून का नाम है एनसिलेडस। ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन है, एनसिलेडस। भारत के कौन से एनवायरमेंटल इंजीनियर हैं जिन्हें कार्टियर वुमेन्स इनिशिएटिव अवार्ड मिला है वाटर मैनेजमेंट सॉल्यूशन के लिए, जल संसाधनों को सही से यूज करने के लिए, उनके सोल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए इन्हें मिला है। और एशिया पैसिफिक से जो छह विनर है उनमें से एक है, इनका नाम है तृप्ति जैन। तृप्ति जैन। लगभग अट्ठारह हजार फार्मर्स को इन्होंने फायदा पहुंचाया है, स्मॉल फार्मर्स को, और इनडायरेक्टली एक लाख से ज़्यादा रूरल गरीबों को इन्होंने फायदा पहुंचाया है। इनमें से कौन से राज्य की branch election commission of India की कौन से स्टेट ब्रांच है जिसने पहली बार एक स्पेशल अवेयरनेस ड्राइव लॉन्च किया है जिसमें जो ट्रांसजेंडर लोग हैं उन्हें रजिस्टर किया जाएगा वोटर्स के तौर पे। तो ट्रांसजेंडर होते हैं जो जैसे कोई मेल पैदा हुआ तो वो फीमेल की तरह अगर बिहेव करता है या ऑपरेशन से मेल फीमेल में या फीमेल मेल में कन्वर्ट हो जाता है, जो विपरीत लिंग व्यवहार उत्सुक होता है, दूसरा लिंग मेल है तो वो फीमेल बनना चाहता है, उसको बोलते हैं ट्रांसजेंडर। इसके लिए कोई डिक्शनरी डेफिनेशन नहीं है। तो ये कौन से राज्य ने लॉन्च किया है? ये किया है महाराष्ट्र ने। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ, पंद्रह अप्रैल को हम मनाते हैं third gender day, third gender day. तो ये आपको याद रखना है। लगभग दस लाख लोग हैं जो ट्रांसजेंडर हैं, लेकिन सिर्फ सत्रह सौ लोग ऐसे हैं जो रजिस्टर्ड हैं वोटर्स के तौर पे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी-अभी सम्मानित किया इनमें से कौन सी फ्रीडम मूवमेंट, कौन सी हमारा स्वतंत्रता संग्राम, संग्राम है, उसके स्वतंत्रता के लिए जो लड़े लोग हमारे, तो स्वतंत्रता सेनानी, उनके परिवारों को सम्मानित किया, क्योंकि जिस फ्रीडम मूवमेंट में ये लड़े थे उसके दो सौ साल पूरे हो गए हैं। इसको बोलते हैं पैका रेबेलियन।
पाइका रिबेलियन। और इसमें म्यूजियम भी बनाया जाएगा और इस म्यूजियम में ये लगभग 50 जगह पे बनाया जाएगा भारत के अंदर। 16 फ्रीडम फाइटर हैं जिनको, जिनके परिवारों को सम्मानित किया गया। इनमें से कौन से इंस्टीट्यूट के रिसर्चर हैं जिन्होंने एक ऐसा रोबोट बनाया है, ऐसा रोबोटिक प्लेटफॉर्म बनाया है जो हमारे ओशियानिक प्रोसेस, समुद्री जो हमारी एक्टिविटी होती है, गतिविधियां, उनको ट्रैक कर सकता है, उन पे नज़र रख सकता है। तो कौन से इंस्टीट्यूट के रिसर्चर्स ने बनाया है? ये बनाया है national institute of oceanography, C S I R, national institute of oceanography. और ये इस तरह का रोबोट है कि ये हम समुद्र में 200 मीटर तक इसे कहीं भी रख सकते हैं, कहीं भी प्लेस कर सकते हैं। बैंक्स बोर्ड ब्यूरो ने अभी-अभी governance reward and accountability framework बनाया है, जिसको शॉर्ट में बोला जाता है GRAF, governance reward and accountability framework. कौन से बैंक्स के लिए बनाया है ये? ये इन्होंने बनाया है सरकारी बैंक्स के लिए, यानी पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए। और ये उनकी मदद, बैंक्स को अब बेसिकली इस चीज़ के लिए प्रिपेयर किया जा रहा है मर्जर के लिए, एक दूसरे में सम्मिलित, सम्मिलित होने के लिए। जैसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में अभी 6 बैंक मिले हैं, 5 एसोसिएट बैंक और एक भारतीय महिला बैंक। इसी तरह से बाकी बैंक्स का भी ये प्रपोजल किया जा रहा है कि सबको मर्ज कर दो। ग्लोबल एनालिसिस और assessment of sanitation and drinking water, जिसको बोलते हैं ग्लास, ये रिपोर्ट पब्लिक, पब्लिश करी है डब्ल्यू एच ओ ने। इसमें से दुनिया में कितने ऐसे लोग हैं जो प्रदूषित, दूषित पानी पीते हैं, जो पीने लायक पानी नहीं है वो पीते हैं, कितने लोग हैं? तो ये लोग हैं 200 करोड़। तो दुनिया की जनसंख्या है लगभग 700 करोड़, उसमें से 200 करोड़ लोग ऐसे हैं जो दूषित पानी पीते हैं। तो 2 बिलियन इज द आंसर. और एक और बात इन्होंने कही है कि 2025 तक, यानी अगले आने वाले सिर्फ 8 सालों में, दुनिया के 50% लोग, यानी 700 करोड़ में से लगभग 350 करोड़ लोग ऐसे होंगे जो दूषित पानी पिएंगे। तो दोनों आप याद रखिए, 2025 तक 50% और अभी 2 बिलियन। इनमें से कौन सा राज्य है जो अंबेडकर स्मृति वनम, ये एक 125 फुट का अंबेडकर जी का, अ, मूर्ति बनेगी, उसको बनाएगा। अंबेडकर स्मृति वनम इसे नाम दिया गया है और इसको बनाएगा आंध्र प्रदेश। और ये 20 एकड़ के एरिया में बनेगा, इस पे 100 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। और आंध्र प्रदेश में बनेगा गुंटूर के अंदर, जिसे भारत, भारत का तंबाकू शहर भी कहते हैं, टोबैको सिटी ऑफ इंडिया। प्रधानमंत्री ने अभी अभी लॉन्च करा कैशलेस टाउनशिप मॉडल, जिसे जीएनएफसी ने लॉन्च करा है, Gujarat Narmada valley fertiliser, uh, and chemicals ने। और 81 टाउनशिप्स हैं जिनमें ये मॉडल अब अप्लाई होगा कितने राज्यों के अंदर? तो ये अप्लाई होगा 12 राज्यों के अंदर। और ये जो ग-, गुजरात नर्मदा वाला जो ये टाउनशिप है, ये देश का पहला कैशलेस टाउनशिप है, ये भी याद रखिए। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने power for all schemes, uh, sign की है केंद्र सरकार के साथ? पावर फॉर ऑल, 40,000 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा इसमें और 2018 तक ही 20,000 करोड़ खर्च हो जाएंगे। और इस राज्य के जो बिजली मंत्री हैं और जो ऊर्जा के मंत्री हैं वो हैं श्रीकांत शर्मा, जो मथुरा से एमएलए हैं। ये हैं उत्तर प्रदेश।
और एक पोर्टल लॉन्च करा है I R D A I ने। इसमें जो insurance regulatory development authority of India यानी इरडाई, इसमें जो बीमा करवाने वाले लोग हैं वो रजिस्टर कर पाएंगे और अपनी पॉलिसीज बेच पाएंगे। जो इंश्योरर्स हैं वो बेच पाएंगे बीमा करवाने वाले लोगों को। तो इंश्योरर होता है जो बैंक होते हैं या जो इंश्योरेंस कंपनीज होती हैं वो उनको बोलते हैं इंश्योरर, तो वो लोगों को बेच पाएंगे। तो आपको बताना है कि उस पोर्टल का नाम इन्होंने क्या रखा है। इस पोर्टल का नाम होगा I S N P, यानी कि इंश्योरेंस सेल्फ नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म। यानी अब एक तरफ से आएंगे बायर, दूसरी तरफ से आएंगे सेलर, एक तरह का मार्केट मॉडल है ये I S N P, इसको नाम दिया गया है, इरडई का ये है। और इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में, तेलंगाना की राजधानी, और चेयरमैन है टी एस विजयन। ये इरडई के बारे में बता रहा हूं मैं आपको, टी एस विजयन। इनमें से कौन सा बिल्डिंग मटेरियल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसे RBI की अप्रूवल मिल गई है कि वो अब फॉरेन इन्वेस्टमेंट लिमिट को 30% से 49% कर सकता है, यानी इस कंपनी में विदेशी पूंजी निवेश 49% तक हो सकता है। तो ये कंपनी कौन सी है? ये बिल्डिंग मटेरियल प्रोवाइड करती है जैसे सीमेंट वगैरह। इस कंपनी का नाम है ग्रासिम, और ग्रासिम कंपनी है आदित्य बिरला ग्रुप की। इनमें से कौन से राज्य की सरकार है जिसने प्लास्टिक पॉलीथीन बैग वगैरह बैन कर दिए हैं 1 मई से, कंप्लीट बैन? ये किया है मध्य प्रदेश की सरकार ने। मध्य प्रदेश जहां के शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री हैं। और इनमें से इनमें उस व्यक्ति का क्या नाम है, इंडियन एक्सपर्ट, जिसे एक high level independent panel on human settlement and sustainable urban development में नियुक्त किया गया है। मतलब जो ये हाई लेवल, बहुत ही हाई लेवल का इंडिपेंडेंट पैनल है human settlement and sustainable urban development, उसमें इनका नाम आया है। तो इनका नाम है शीला पटेल। ये पद्मश्री भी इनको मिल चुका है और ये स्पार्क नाम की ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी फाउंडर भी हैं। पूर्व जम्मू कश्मीर के गवर्नर गिरीश सक्सेना, इनका निधन हो गया अभी अभी। तो ये इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर थे? ये थे रॉ के डायरेक्टर। और गिरीश सक्सेना को हम शॉर्ट में बोलते थे, इनको पॉपुलरली बुलाया जाता था इन गैरी, इनका उपनाम था गैरी। तो आंसर है raw, research and analysis wing. और ये राजीव गांधी के ये सलाहकार भी थे। ब्रिक्स की मीटिंग होगी मिडल ईस्ट के ऊपर, कहां पर ये होगी? BRICS meeting on Middle East, मध्य पूर्व से रिलेटेड मुद्दे इसमें डिस्कस किए जाएंगे और ये मीटिंग होगी विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम तट पे है आंध्र प्रदेश के, और इसमें जो सीरिया, इराक, यमन, लीबिया, इन देशों में जो चीज़ें चल रही हैं उन पे बातें की जाएंगी। Indian academy of highway engineers ने एक एमओयू साइन किया है इनमें से कौन सी यूनिवर्सिटी के साथ? अब ये दोनों मिलकर बनाएंगे centre for advance transportation technology and system. जो परिवहन है उसमें सुधार के लिए बनेगा CATS, centre for advance transportation technology and system. इन्होंने किया है ये university of New South Wales के साथ, और ये है ऑस्ट्रेलिया के अंदर न्यू साउथ वेल्स। ये ब्रिटेन वाला वेल्स नहीं है जिसकी राजधानी कार्डिफ है, ये न्यू साउथ वेल्स है ऑस्ट्रेलिया में।
इनमें से कौन से बॉलीवुड के एक्टर हैं जिन्हें साठवां San Francisco international film festival में सम्मानित किया गया, जिसे San Francisco film festival society ने ऑर्गेनाइज किया था? इनका नाम है शाहरुख खान और इस उपलक्ष्य में इनकी film my name is Khan को भी स्क्रीन किया गया था। रॉबर्ट टेलर, इनका निधन हो गया। बहुत मशहूर क्या थे ये रॉबर्ट टेलर? तो ये थे computer scientist. Computer scientist, internet और जो पर्सनल कंप्यूटर को सुधारने में इनका बहुत बड़ा योगदान था। और इसी के साथ साथ इन्होंने कंप्यूटर नेटवर्क भी बनाया था जिसका नाम है अर्पानेट। अर्पानेट के जनक थे ये। तेलंगाना की जो असेंबली है उसने बिल पास कराया, मुस्लिम जो लोग हैं उन्हें रिजर्वेशन प्रदान किया गया है, बैकवर्ड मुस्लिम्स को 12% रिजर्वेशन मुस्लिम को मिला है और 10% शेड्यूल्ड ट्राइब को। ये नया बिल पास कर दिया है। तो आप ये बताइए कि जो कोटा है अब तेलंगाना में वो कितने परसेंट हो गया है टोटल? ये हो गया है 62%। और याद रखिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है किसी भी सूरत में कोटा 50% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अभी सुप्रीम कोर्ट में केस चलेगा। और पहले मुस्लिम्स को रिजर्वेशन था 4%, तो उसे बढ़ा के कर दिया 12, और जो शेड्यूल्ड ट्राइब है उन्हें था 6% प्रीवियसली, और अब है 10%। तो ये आपको याद रखना है, बढ़ा दिया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट अब फाइनल डिसाइड करेगा। बहुत सारे और भी राज्य हैं जिन्होंने ऐसा किया था, जैसे राजस्थान ने किया था, वहां पे तो 60% से बहुत ज़्यादा पहुंच गया था, फिर सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया था। तो तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं के सी आर चंद्रशेखर राव, तेलंगाना राष्ट्रीय समिति पार्टी के हैं, और गवर्नर हैं मिस्टर नरसिम्हन। नरसिम्हन, तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद। कैंपेगौड़ा फेस्टिवल अभी अभी कहाँ पे हुआ, जिसे नदा प्रभु कैंपेगौड़ा फाउंडेशन ने मनाया। ये एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, कैंपेगौड़ा फेस्टिवल, इसे मनाया गया अभी अभी दिल्ली के अंदर। और ये आप जानते हैं कैंपेगौड़ा कर्नाटक में है। तो कर्नाटक में एक मशहूर एम्पायर होता था जिसे बोलते थे विजयनगर एम्पायर। विजयनगर एम्पायर का जो संस्कृति है, जो उनकी हिस्ट्री है, उसे प्रमोट करने के लिए दिल्ली में मनाया गया। इनमें से कौन सा देश है जिसने अभी अभी एक रेफरेंडम कराया कि वहां का जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है वो अब प्रेसिडेंशियल सिस्टम में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी इस देश के जो राष्ट्रपति हैं अब वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो गए हैं। इसके लिए रेफरेंडम जीत गए हैं, ये देश जीत गया है। तो इसमें जो काउंटिंग हुई वो येस कहा 51.36% लोगों ने और नो कहा 48.64% लोगों ने। इन प्रेसिडेंट का नाम है एर्डोगान और अब इन्हें बहुत ज़्यादा ताकत मिल गई है इस देश में। ये देश है टर्की, टर्की की राजधानी है Ankara. This is very very important question. और टर्की की करेंसी है लीरा। हमारा जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है, वित्त मंत्रालय, उसने interest rate on EPF deposit, employee provident fund deposit है 2016-17 के लिए, वो आठ पॉइंट एट परसेंट, एट पॉइंट एट परसेंट उसमें इंटरेस्ट मिलता था, अब उसको कम कर दिया है। तो कितना कर दिया है अब इसको कर दिया है 8.65%। और हमारे जो श्रम के मंत्री हैं, लेबर मिनिस्टर, वो हैं बंदारू दत्तात्रेय।
भेल ने अभी अभी कमीशन किया 270 मेगावाट के दो प्लांट। ये थर्मल पावर प्रोजेक्ट प्लांट है और ये आपको बताना है कहाँ पे ये लगाए गए हैं, महाराष्ट्र के अंदर लगाए गए हैं, लेकिन कहाँ पे लगाए गए हैं। इनको लगाया है नासिक में, जो गोदावरी नदी के किनारे है नासिक। और भेल के चेयरमैन हैं mister B Prasad Rao. B Prasad Rao हैं भेल के चेयरमैन और भेल का हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। केंद्र सरकार ने अभी अभी लॉन्च करा एक ट्रेनिंग प्रोग्राम। यह ट्रेनिंग प्रोग्राम महिलाओं के लिए है जो इनमें से कौन सा कार्य करती हैं। यह है पंचायत लीडर्स के लिए, जो पंचायत में लीडर है महिलाएँ, उनके लिए किया गया है। और नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने Tata institute of social science के साथ मिलकर इसे किया है। इनमें से कौन सा आईआईटी है जो वास्तुशास्त्र के कोर्सेज लॉन्च कर रहा है अपने आर्किटेक्चर स्टूडेंट्स के लिए? वास्तुशास्त्र, तो हमारा जो घर कैसे बनना चाहिए उस सब के रिलेटेड साइंस होती है, ये हमारी प्राचीन साइंस है वास्तुशास्त्र, इसके लिए कोर्स लॉन्च किया है आईआईटी खड़गपुर ने। इनमें से कौन सा बैंक है जिसने तीन नए प्रोडक्ट लॉन्च करे? इस बैंक के अभी अभी 123 दिन हो गए हैं इस बैंक को बने हुए। ये बैंक कौन सा है? इस बैंक की चेयरमैन है, मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, सीईओ उषा अनंत सुब्रमण्यम। तो अब ये क्वेश्चन आसान हो गया, ये बैंक है पंजाब नेशनल बैंक जिसके 123 साल पूरे हो गए हैं। आंध्र प्रदेश की सरकार ने एक मार्केट परचेज स्कीम लॉन्च करी है जिसमें 1500 रुपए पर क्विंटल का फायदा किसानों को ज्यादा होगा। किस चीज के किसानों को, कौन सी चीज उगाने वाले किसानों को? तो लाल मिर्च के किसानों को होगा। Red chilli is the answer. Andhra Pradesh में सरकार है तेलुगु देशम पार्टी की, चंद्रबाबू नायडू यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। इनमें से किस व्यक्ति को doctor Paduru Gururaj Bhat memorial award मिला है 2017 के लिए? Doctor Paduru Gururaj Bhat memorial award मिला है प्रोफेसर ए वी नरसिम्हा मूर्ति को। Professor A V Narasimha Murthy. तो ये जो हैं ये भारतीय विद्या भवन मैसूरू के चेयरमैन हैं। पूर्व मंत्री देवी वेणु नेहरू, इनका निधन हो गया। ये कौन सी पार्टी में मंत्री थे, कौन सी पार्टी के लीडर थे? ये थे तेलुगु देशम पार्टी के, जो आंध्र प्रदेश की पार्टी है। सो आंसर है टीडीपी। केंद्र सरकार ने अभी अभी अप्रूव करा है कि लाल बत्तियां नहीं लगाई जाएंगी। अब कोई भी व्यक्ति लाल बत्ती नहीं लगा सकता। तो ये जो ऑर्डर है ये अप्लाई होगा कौन सी तारीख से? कोई भी वीआईपी, वीआईपी कल्चर को अब खत्म कर दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने तो 2013 में ही कह दिया था कि लाल बत्ती नहीं लगाई जाएंगी। तो लेकिन कुछ को, कुछ डिपार्टमेंट को छूट मिली है, फायर ब्रिगेड पे लग सकती है, एम्बुलेंस पे लग सकती है और पुलिस की गाड़ियों पे लग सकती है, इसके अलावा नहीं लगाई जाएंगी। और इन पे भी लाल बत्ती नहीं लगेगी, इन पे ब्लू कलर की बत्ती लगेगी जिन्हें बोलेंगे ब्लू बीकन। तो ये 1 मई से लागू हो जाएगा। मध्य प्रदेश ने पावर परचेज एग्रीमेंट साइन किया है दिल्ली मेट्रो के साथ, DMRC Delhi metro rail corporation के साथ, Rewa ultra mega solar park के लिए। तो आपको यह बताना है कौन सी इनमें से शाखा है, ऑर्गेनाइजेशन है जो लीड ट्रांसैक्शन एडवाइजर होगी इस प्रोजेक्ट की। लीड ट्रांसैक्शन एडवाइजर यानी जो हस्तांतरण है उसमें मुख्य सलाहकार कौन सी ऑर्गेनाइजेशन होगी? ये होगी इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन।
इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन। और जो डीएमआरसी है ये 24% पावर देगी इस प्रोजेक्ट को, और जो आईएफसी है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन ये 550 मिलियन डॉलर का लोन देगी प्राइवेट इन्वेस्टमेंट के तौर पे। ये सब चीज़ें याद रखनी है आपको। भारत का क्या रैंक है 2017 AT Kearney foreign direct investment confidence, FDI confidence कितना है भारत के अंदर, उसमें कितना भारत का रैंक है। नंबर 1 पे है अमेरिका, नंबर 2 पे है जर्मनी, नंबर 3 पे है चाइना। पिछले साल था भारत 9th, इस साल आ गया है 8th पर। ये कौन, ये, ये दिखाता है कि जो विदेशी कंपनियां हैं वो भारत को कितना प्रेफर करती है निवेश करने के लिए। और जो ये कंपनी है एटी कर्नी, ये शिकागो में इसका हेडक्वार्टर है। सरकारी तेल company HPCL, Hindustan petroleum corporation limited और राजस्थान की सरकार ने एक एमओयू साइन किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, तिरतालीस हजार एक सौ उनतीस करोड़ रुपए का। अब एक ऑयल रिफाइनरी लगाई जाएगी। इनमें से कौन से, अ, कौन से राजस्थान के शहर में जो हमारे भारत स्टैंडर्ड्स 6 फ्यूल हैं उसको प्रोड्यूस करने के लिए ये लगाई जाएंगी बाड़मेर के अंदर, बाड़मेर राजस्थान, और इसमें 26% हिस्सा होगा राजस्थान की सरकार का। हिंदू यूथ, पाकिस्तान का वो हिंदू व्यक्ति कौन है जिसे एमर्जिंग यंग लीडर अवार्ड मिला है यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के द्वारा, और ये हिंदू है और पाकिस्तान से है। इसका नाम है राजकुमार। राजकुमार। मशहूर माओइस्ट लीडर नारायण सन्याल, इनका भी अभी निधन हो गया। ये कौन से राज्य से थे? ये नक्सल लीडर थे, माओइस्ट लीडर थे, और ये थे वेस्ट बंगाल से। तो नक्सलाइट के काफी ये इंपॉर्टेंट लीडर थे। आंसर है वेस्ट बंगाल। चाइना ने अपना ऑफिशियल नाम अरुणाचल प्रदेश के कितने शहरों का रखा है? तो चाइना ये कोशिश कर रहा है कि ऐसे दिखाए कि अरुणाचल प्रदेश चाइना का है, इसलिए अरुणाचल प्रदेश के कितने शहर हैं जिनका चाइना ने अपना ऑफिशियल नाम अपना दे दिया है? ये है 6। सो आंसर है 6। चाइना के जो चाइना अरुणाचल प्रदेश को साउथ तिब्बत का हिस्सा मानता है, और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं Pema Khandu. US postal administration UNPA special डाक जो टिकट है वो रिलीज करेगी। अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जाएगा जब, तो आपको ये बताना है अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कब मनाया जाता है हर साल, तो ये मनाया जाता है जून 21 को हर साल। Very very important. UNESCO ने इनमें से किस व्यक्ति को दिया है फेलिक्स हाउपायुट बोइग्नी शांति पुरस्कार, पीस प्राइज? ये मिला है इटली के ज्यूसेपिना निकोलिनी को। इन्होंने मेडिटेरेनियन के अंदर बहुत सारे जो लोग हैं उन्हें बचाया है।
जो नाव में डूब रहे थे उन्हें बचाया है, जो वहाँ पे से जा रहे थे बच के और डूबने वाले थे उन्हें भी बचाया है। तो आंसर है ज्यूसपीना निकोलिनी। इनमें से कौन सा देश है जिसने लॉन्च करी अपनी पहली सैटेलाइट अपने टेलीविजन को विस्तार करने के लिए, टेलीकॉम और ब्रॉडबैंड services के विस्तार के लिए? इन्होंने अपनी पहली सैटेलाइट लॉन्च करी है। ये देश है मंगोलिया और इनकी सैटेलाइट का नाम है सैट वन। मंगोलिया की राजधानी है उलन बतार और इसकी मुद्रा है टोगरोग। ये ध्यान से सुनिए, टोगरोग। हमारे जो कानून मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद, कानून और न्याय के लिए हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं, इन्होंने कौन सा वेलफेयर इनिशिएटिव, कौन सी स्कीम लॉन्च करी है अभी अभी? इन्होंने लॉन्च करी है ऑल of the above, यानी टेलीलॉ service, न्याय मित्र और प्रो बोनो लीगल service. यानी कि जो लोग लीगल service अफोर्ड नहीं कर सकते वो अब फ्री of कॉस्ट कानूनी सलाह ले सकते हैं। इसके अलावा जो न्याय मित्र है, इसमें एक रिटायर्ड जुडिशियल ऑफिसर है, वो इसका इंचार्ज होगा और अगर कोई जुडिशियल डिले हो रहा है तो उसको देखेंगे ये। इसके अलावा टेलीलॉ service है, इसमें कॉमन service सेंटर के थ्रू, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू कानूनी सलाह उपलब्ध कराई जाएगी। तो ये आंसर है all of the above. Supreme court जो भारत का है, उसने जो एलिमोनी बेंचमार्क है वो कितना रखा है? कहने का मतलब अगर कोई पति पत्नी तलाक लेते हैं तो एलिमोनी में जो पैसा मिलता है महिला को, वो अपने जो हस्बैंड है जिसे तलाक लिया है उसकी कितनी सैलरी मिलेगी उसे, इसको एलिमोनी बेंचमार्क बोलते हैं। ये है पच्चीस परसेंट। तो महिला ने जिसको तलाक दिया है उसकी पच्चीस परसेंट सैलरी उसे मिलेगी। इनमें से कौन सी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जिसे स्मॉल फाइनेंस बैंक में तब्दील कर दिया गया है? इस कंपनी का नाम है ओ फाइनेंसिए और अब इसका नाम हो गया है ओ स्मॉल फाइनेंस बैंक। ये अकेली एसेट फाइनेंसिंग एनबीएफसी है जो टेन एप्लीकेंट्स थे जिन्हें RBI से इन प्रिंसिपल अप्रूवल मिला था स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलने के लिए। उसमें ये अकेली asset financing non banking financial company थी, ओ फाइनेंसिए। Minister of state labour and employment Bandaru Dattatreya, उन्होंने अभी अभी प्रेजेंट करे एनएससीआई सेफ्टी अवार्ड्स और ये सत्तर ऑर्गेनाइजेशन को दिए गए 2016 के लिए। कितनी कैटेगरीज में ये अवार्ड दिए गए ये बताना है आपको। ये दिए गए चार कैटेगरी में। तो जैसे सर्वश्रेष्ठ सुरक्षा पुरस्कार, श्रेष्ठ सुरक्षा पुरस्कार, सुरक्षा पुरस्कार और प्रशंसा पत्र। तो आंसर है फोर। चाइना ने अभी अभी लॉन्च करी अपनी सक्सेसफुल पहली अनमैंड कार्गो स्पेसक्राफ्ट, यानी अनमैंड मतलब इसमें कोई व्यक्ति नहीं जाएगा अंतर अंतरिक्ष में, और इन्होंने ये वेंचांग स्पेस लॉन्च सेंटर से लॉन्च करी। इसका नाम क्या रखा है चाइना ने? इस अंतर्राष्ट्रीय स्पेस क्राफ्ट का नाम चाइना ने रखा है तियान जाऊ वन। तियान जाऊ वन। और एक बात और याद रखिए, इसका जो कैरियर है वो है लॉन्ग मार्च, यानी इसको लेके उड़ेगा लॉन्ग मार्च नाम का रॉकेट। तो ये लॉन्ग मार्च बहुत पूछते हैं exam में कौन से देश का है, ये है चाइना का। और एक बात और, चाइना 2022 तक परमानेंट स्पेस स्टेशन बिल्ड करना चाहता है।
ग्यारहवां civil services डे कब मनाया गया? जो हमारे अधिकारी हैं, civil service हैं, चाहे आईएएस ऑफिसर हो, चाहे दूसरे civil सर्वेंट हैं, उनके योगदान को सराहने के लिए हम मनाते हैं 21 अप्रैल को civil services day. Very very important. और ये ऑर्गेनाइज किया जाता है department of administrative reforms and public grievances, जिसे बोलते हैं D A R P G, D A R P G. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अभी अभी इनॉग्रेट की 3300 मेगावाट क्षमता का कोराड़ी थर्मल पावर प्लांट। 3300 मेगावाट बहुत बड़ा प्लांट है। कहां पर यह लगेगा? ये लगेगा नागपुर में, और नागपुर है महाराष्ट्र में। सो आंसर है महाराष्ट्र। इनमें से कौन सा शहर है जहां संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला वर्ल्ड ओशियन फेस्टिवल, विश्व महासागर त्योहार मनाया जाएगा? यह मनाया जाएगा न्यूयॉर्क शहर के अंदर, अमेरिका के अंदर, न्यूयॉर्क सिटी, जून के अंदर मनाया जाएगा ये। इनमें से कौन सी भारत की पुरानी एक्ट्रेस हैं जिन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला अस्सीवें Bengal film journalist association awards के दौरान? बंगाली एक्ट्रेस रही हैं, बॉलीवुड में भी काफी इन्होंने काम किया है। इनका नाम है मौसमी चटर्जी, मौसमी चटर्जी। और जो बंगाल फिल्म जर्नलिस्ट एसोसिएशन है ये भारत का सबसे पुराना है, फिल्म क्रिटिक्स का जो एसोसिएशन है 1937 में बना था। सरकार इनमें से 100% एफडीआई किसमें लाने वाली है अभी? 100% एफडीआई ये सोच रही है लाने की सरकार, बहुत जल्दी अनाउंस भी हो जाएगा, कैश और एटीएम मैनेजमेंट के अंदर। कैश और एटीएम मैनेजमेंट, जो कैश मैनेजमेंट कंपनी है भारत में चालीस हजार करोड़ रुपए का पैसा ट्रांसफर होता है हर रोज उसमें, तो 100% एफडीआई लाने की सरकार इसमें डिसाइड कर चुकी है। हेल्थ मिनिस्टर, इनमें से कौन से राज्य के हेल्थ मिनिस्टर हैं जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? अभी अभी इस राज्य में नई सरकार बनी थी और ये हैं मणिपुर के हेल्थ मिनिस्टर। इनका नाम है एल जयंत कुमार सिंह और इनकी पार्टी का नाम एनपीपी यानी नेशनल पीपल्स पार्टी। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं बीरेन सिंह। जलयुक्त शिविर, ये एक फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है कौन से राज्य का? इसमें जो जलयुक्त शिविर में वो राज्य जिनमें पानी की कमी हो गई उससे निजात पाने की कोशिश होगी किसानों को फायदा पहुंचाने के लिए। पच्चीस हजार गांव ऐसे हैं जो ड्रॉट हिट हैं, जिनको पानी प्रोवाइड किया जाएगा 2019 तक, यानी इन्हें पानी के मामले में आत्म आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। और ये किया है महाराष्ट्र की सरकार ने। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र फडणवीस। चार दिवसीय लंबा थिंग यांग थिन ज्ञान फिल्म वाटर फेस्टिवल बनाया गया कौन से देश के अंदर? ये बहुत मशहूर इस देश का फेस्टिवल है और इस देश का नया साल मनाया जाता है इस दिवस पे, इस दिन। ये देश है म्यांमार। म्यांमार का पुराना नाम है बर्मा और म्यांमार की पुरानी राजधानी है रंगून, लेकिन अभी म्यांमार की राजधानी है नेपीडाओ। नेपीडाओ। भारत रशिया के साथ पहली ट्राई service एक्सरसाइज करेगा। इस एक्सरसाइज को नाम क्या दिया गया है? ये रशिया के अंदर होगी और इसको नाम दिया गया है इंद्र। रशिया के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, रशिया की राजधानी है मॉस्को।
सुप्रीम कोर्ट ने अभी अभी एनडीएमसी को अलाउ किया है कि वो इलेक्ट्रॉनिक ऑक्शन कर सकते हैं, यानी डिजिटल नीलामी कर सकते हैं। इनमें से कौन से होटल की, कौन सा होटल है जो नीलाम कर दिया जाएगा ई ऑक्शन के तहत? ये होटल है ताज मानसिंह होटल, ताज मानसिंह होटल। अब आपके लिए आज का दूसरा सवाल, कहाँ पे है ये होटल, लिख के बताइए कौन से शहर में है। सरकार इनमें से एक एफटीआईआई बनाने का विचार कर रही है, कहाँ पर बनाएगी? तो इन्होंने अनाउंस कर दिया है film and television institute of India कहाँ पे बनेगा। ये बनेगा ईटानगर में, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है ईटानगर। इसके अलावा आइजोल यानी मिजोरम की राजधानी आइजोल में बनाया जाएगा एक और institute, Indian institute of mass communication यानी आईआईएमसी। और हमारे सूचना प्रसारण मंत्री हैं वेंकैया नायडू, इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर। केंद्र सरकार ने जो एनजीओ हैं उन्हें बैन कर दिया है कि वो फॉरेन फंडिंग नहीं ले सकते। और कौन सी एनजीओ को बैन किया है कि वो फॉरेन फंडिंग नहीं ले सकते, और क्योंकि ये जो एफसीआरए है उसके रेगुलेशंस को नहीं मान रहे थे। तो ये है public health foundation of India. Public health foundation of India foreign funding नहीं ले सकती। दिल्ली स्थित एनजीओ है ये, और इसको Bill and Melinda Gates foundation से भी फंडिंग मिल रही थी। अभी अभी एक चक्रवात आया जिसका नाम है मारुता। कौन से देश में आया या भारत के कौन से शहर में आया? भारत के अंदर आया। ये साइक्लोन आया, चक्रवात समुद्र में आता है, इसे बारिश भी काफ़ी आई। ये आया ओडिशा में, और ये याद रखिए भारत के अलावा आया है म्यांमार के अंदर। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने रिकमेंड किया है कि जो जज हैं उनकी नियुक्ति होगी, तो कितने नाम हैं जो गए हैं जज की नियुक्ति के लिए। भारत में 10 हाई कोर्ट्स के अंदर कितने जजेस की नियुक्ति सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने रिकमेंड की है? टोटल जज है 51 जिनकी नियुक्ति की जाएगी सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से, इन्होंने रिकमेंड किए हैं। और हमारे जो चीफ जस्टिस हैं वो हैं जे एस कहर, और ये भारत के पहले सरदार हैं जो चीफ जस्टिस हैं, सिख, सिख, पहले सिख। तो ये आपको याद रखना है। और याद रखिए भारत में जो 24 हाई कोर्ट हैं उनमें 41% पोस्ट हैं जो खाली पड़ी हैं। भारत में 1079 जज उनके पद हैं, लेकिन टोटल जज हैं हमारे पास सिर्फ 632 हाई कोर्ट्स के अंदर। नासा ने अप्रूव करा एक प्रोजेक्ट, इसमें एक ये मिशन होगा इसका बृहस्पति ग्रह पे जाने के लिए, जुपिटर ग्रह जो सबसे बड़ा ग्रह है वहां पे जाने के लिए 2022 में नासा इसको लॉन्च करेगी। इस मिशन का नाम क्या है? इस मिशन का नाम रखा गया है जूस। जूस की फुल फॉर्म है Jupiter icy moons explorer. JUICY, Jupiter icy यानी JUICE, Jupiter icy moons explorer. तो बहुत बड़े बड़े मून हैं जुपिटर के पास, जैसे गैनीमेड है, कैलिस्टो है, यूरोपा है, ये सब जुपिटर के मून है। यूरोपा, गैनीमेड और कैलिस्टो।
National legal service authority NALSA, इसने कितने केसेस, कोर्ट केसेस निपटा दिए 24 घंटे में? तो एक तरह का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है। और इसमें सुप्रीम कोर्ट के जज थे जिनका नाम था दीपक मिश्रा, जिन्होंने ये निपटा दिए केसेस। टोटल केसेस इन्होंने निपटा दिए छह लाख साठ हजार केस सिर्फ एक दिन के अंदर। चाइनीज लैंग्वेज डे अभी अभी सेलिब्रेट किया गया 20 अप्रैल को। ये यूनेस्को ने कौन से साल में शुरू किया था? कौन से साल में शुरू किया था चाइनीज लैंग्वेज डे? ये शुरू किया था 2010 में। और यूनाइटेड नेशंस में 6 ऑफिशियल लैंग्वेज हैं, English, French, Russian, Chinese, Spanish और अरेबिक। तो 6 भाषाएं हैं ऑफिशियल संयुक्त राष्ट्र संघ की। अभी अभी कितनी डाक स्टैंप, जो डाक टिकट होती है, वो लॉन्च की गई हैं अंबेडकर जयंती के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा? टोटल हैं 2, और एक पे दिखाया गया है दीक्षा भूमि और दूसरे जो ट्विन पिक्चर है लॉर्ड बुद्धा की और डॉक्टर अंबेडकर की। और डॉक्टर अंबेडकर जो हैं इनका ये 126वां बर्थ एनिवर्सरी था 14 अप्रैल को, ये आपको याद रखना है। और जो ऐप लॉन्च की गई थी भीम, वो भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के नाम पे की गई थी। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने लॉन्च करा है fire TV stick Indian markets के अंदर, जिसे गूगल क्रोमकास्ट को ये कंपीट कर सकता है, उसके, उसको चैलेंज कर पाएगा? ये कंपनी है अमेजॉन। अमेजॉन ने लॉन्च करा है फायर टीवी स्टिक। इसे आप टीवी देख सकते हैं। और इंडिया पांचवी मार्केट है जिसमें वर्ल्ड में जिसमें ये अमेजॉन ने लॉन्च करा है। अमेजॉन के जो सीईओ हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं, दुनिया के तीसरे सबसे रिचेस्ट आदमी हैं जेफ बेजोस, और अमेजॉन का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। इनमें से कौन से क्रिकेटर हैं जिनको आमिर खान के साथ पिछहत्तरवां मास्टर दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिलेगा? दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड, पिछहत्तरवां मास्टर दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड मिलेगा आमिर खान को और कौन से खिलाड़ी को? तो ये है हमारी उन्नीस सौ तिरासी में जो हमने वर्ल्ड कप जीता था उस टीम के कैप्टन ऑलराउंडर कपिल देव। ऑस्ट्रेलिया ने अपने जो नागरिकता के कानून है जो उनको टफ कर दिया है, बहुत ज़्यादा टफ कर दिया है। पहले आप वहाँ अगर आजीवन नागरिकता परमानेंट रेजिडेंसी चाहते थे तो एक साल रहना पड़ता था मिनिमम, फिर आप अप्लाई कर सकते थे। अब कितने साल रहना पड़ेगा, यानी कितने साल से इंक्रीज कर दिया है, ये आपको बताना है। तो टोटल तीन साल से इंक्रीज कर दिया है, अब चार साल वहां रहना पड़ेगा तब जाके परमानेंट रेजिडेंसी रिक्वायरमेंट पूरी होगी। तो ये काफ़ी डिफिकल्ट कर दिया है। वीडियो गेमिंग ये एक 2022 के एशियन गेम्स में एक फुल टाइम स्पोर्ट होगा, यानी अब वीडियो गेम्स के भी कंपटीशन हुआ करेंगे एशियन गेम्स के अंदर। और ये अनाउंस करा ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने, ओसीए ने। तो आप ये बताइए कि 2022 के एशियन गेम्स कहाँ पे होंगे? 2022 के एशियन गेम्स होंगे हंग जाऊ चाइना में। हंग जाऊ चाइना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और एक और बात, 2018 के एशियन गेम्स कहाँ होंगे? इंडोनेशिया में।
सबसे पहले एशियन गेम्स हुए थे 1951 में इंडिया में। अभी अभी एक रिपोर्ट आई है जिसका टाइटल है नॉट for सेल, बिकाऊ नहीं है। ये रिपोर्ट है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड की for नेचर। इसके हिसाब से दुनिया की कितनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं जहां पे जो जानवर हैं उनका अवैध तस्करी होती है, इलीगल ट्रैफिकिंग होती है जानवरों की। टोटल है थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट, और इनमें से सात भारत के अंदर है। इनमें से कौन सी पॉप सिंगर हैं जिन्हें रॉयल टाइटल दिया गया है officer of the most excellent order of the British Empire? ये सम्मान किसको दिया गया है? Officer of the most excellent order. कौन सी मशहूर गायिका? ये इंग्लैंड के पूर्व फुटबॉल टीम के कैप्टन डेविड बेकम की पत्नी है, इनका नाम है विक्टोरिया बेकम। केंद्र सरकार ने एक्सटेंड कर दिया है सीज फायर। इनमें से कौन से आर्म्ड ग्रुप के साथ नागालैंड में जो रिबेल ग्रुप है उसके साथ, यानी कि लड़ाई रोक दी है एक साल के लिए। इसका नाम है National Socialist Council of Nagaland Reformation, यानी कि N S C N R. यहां पे आर का मतलब है रेफॉर्मेशन। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। अभी अभी इंडिया स्टील 2017 इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन हुआ, जिसको इनॉग्रेट किया हमारे स्टील मंत्री चौधरी बीरेंद्र सिंह ने। तो कहां पर यह हुआ था, इसको ऑर्गेनाइज किया गया? ये तीसरा ऐसा स्टील कॉन्फ्रेंस था और इसको ऑर्गेनाइज किया मुंबई के अंदर। इसको फिक्की ने ऑर्गेनाइज किया था, federation on federation of Indian chambers of commerce and industry ने। इनमें से हमारे कौन से महान खिलाड़ी हैं या कौन से खिलाड़ी हैं जो पहले क्रिकेटर बने जिन्होंने दस हज़ार रन बनाए टी ट्वेंटी में? ये ट्रेंड भी कर रहे थे ट्विटर पे। इनका नाम है क्रिस गेल, वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। इनके अलावा कोई भी ऐसा बैट्समैन नहीं है जिसने आठ हज़ार रन भी बनाए हैं, दस हज़ार की तो बात दूर है। तो ये बहुत महान खिलाड़ी हैं टी ट्वेंटी के। और दूसरे नंबर पे ब्रेंडन मैकुलम है, सात हज़ार पाँच सौ छियानवे रन इन्होंने बनाए हैं टी ट्वेंटी के अंदर। तो ये आपको याद रखना है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ये इनका बाई एनुअल रिपोर्ट होती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की। इसके हिसाब से इंडियन इकोनॉमी कितने परसेंट ग्रो करेगी 2017-2018 में? फाइनेंशियल ईयर 2018 में आईएमएफ के हिसाब से हम ग्रो करेंगे 7.2 परसेंट, सेवन पॉइंट टू परसेंट। और आईएमएफ की जो प्रेसिडेंट है, सेक्रेटरी जनरल, वो हैं क्रिस्टीन लागार्डे, फ्रांस, फ्रांस की हैं। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, दूसरी बार ये लगातार बनी है आईएमएफ की सेक्रेटरी जनरल, और इसका हेडक्वार्टर भी वर्ल्ड बैंक के साथ है। इनको बोलते हैं, इनको एक स्पेशल वर्ड है इनके लिए जिसके पीछे लगता है ट्विंस। क्या आप ये शब्द बता सकते हैं? आज का तीसरा क्वेश्चन है, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ को कौन से ट्विंस बोलते हैं? हमारा जो मानव संसाधन विकास मंत्रालय है उसने कमेटी बनाई है। ये कमेटी यूजीसी पैनल ने जो रिकमेंडेशन दिए थे कि जिसमें एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उनमें सेवन पे कमीशन लागू हो जाना चाहिए, उस पर रिकमेंडेशन देगी। तो आपको यह बताना है कि इस कमेटी के अध्यक्ष कौन है, और याद रखिए कमेटी का नाम हमेशा अध्यक्ष के नाम पे ही रखा जाता है। तो ये हमारे हायर एजुकेशन सेक्रेटरी हैं, इनका नाम है केवल कुमार शर्मा।
अभी अभी एक रिपोर्ट दी है मिनिस्ट्री of स्टैटिस्टिक्स ने और एक प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन है जिसका नाम है यूथ इन इंडिया। इसके हिसाब से 2031 तक भारत का जो लिंग अनुपात है वो कितना डिक्लाइन कर जाएगा, ये आपको बताना है। 2011 में 939 था और 2031 तक हो जाएगा 898, 898। 2021 तक हो जाएगा 904 और 2011 में हो गया था 939, 2021 में हो जाएगा 904 और 2031 तक हो जाएगा 898। यानी हमारा जो लिंग अनुपात है वो गिरता ही जा रहा है। हर हजार मेल्स पे कितनी फीमेल है, इसे बोलते हैं सेक्स रेशो। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है एक प्रोटोकॉल जिसमें हम डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस एग्रीमेंट को अमेंड करेंगे, उस ट्रीटी को साइन करेंगे कौन से देश के साथ। डबल टैक्सेशन, डबल टैक्सेशन होता है, मान लो ये देश है ए, पहले मैं इसका आंसर बता देता हूँ, ये देश है पोर्चुगल। पोर्चुगल के जो इस वक्त प्रधानमंत्री हैं वो हैं एंटोनियो कोस्टा, और पुर्तगाल के जो पूर्व प्रधानमंत्री हैं एंटोनियो गुटेरेस, वो हैं इस वक्त सेक्रेटरी जनरल यूएन के। पुर्तगाल की राजधानी है लिस्बन। और एक बात याद रखिए, अगर पुर्तगाल का कोई वर्कर है, पुर्तगाल की कोई कंपनी भारत में आती है और बिजनेस करती है, तो उसे दो बार टैक्स ना देना पड़े, इसको बोलते हैं डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस। तो ये एग्रीमेंट साइन किया है, उसे भारत में टैक्स ना देना पड़े और फिर भारत से जो पैसा वो पुर्तगाल ले जाएगी वो भी ना करना पड़े। और अब तो ये बहुत और भी स्ट्रिक्ट हो रहा है क्योंकि अब जी ए आर आ गया है 1 अप्रैल से, general anti avoidance rule. Allan Holdsworth, इनका अभी अभी निधन हो गया। ये मशहूर क्या थे? एलन होल्ड्सवर्थ, ये थे मशहूर गिटारिस्ट, अमेरिका के थे, गिटार बजाते थे, बहुत ही मशहूर थे गिटारिस्ट। इनमें से कौन से राज्य ने अपना 70वां फाउंडेशन डे मनाया? यानी इस राज्य को बने हुए सत्तर, सत्तर साल हो गए अभी। ये राज्य है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वीरभद्र सिंह, कांग्रेस की सरकार है यहाँ पे, और ये एग्जिस्टेंस में आया था हिमाचल प्रदेश, इसके अभी हो गए हैं seventy foundation, seventieth foundation day इसने मनाया, 70 साल इसके पूरे हो गए। भारत ने अभी अभी एक अनुबंध किया है इनमें से कौन से देश के साथ बाउंड्री जो है दोनों देशों की, उसके डिस्प्यूट को सुलझाने के लिए। ये देश है नेपाल, और एक जीपीएस सर्वे के थ्रू बाउंड्री पहले असर्टन की जाएगी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम के थ्रू, और फिर उस पर एक ऑड इवन फार्मूला लगा के उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, और ऑड इवन जो नंबर हैं वो पिलर्स पे लगाए जाएंगे। नेपाल का होगा ऑड और इंडिया का होगा इवन, इस नंबर के पिलर लगेंगे। और भारत में खेरी उत्तर प्रदेश में और कंचनपुर नेपाल में, ये दो एरिया हैं जो इसके लैंडमार्क्स हैं और ये जो बाउंड्री है। और दूसरी बात, जो प्रेसिडेंट है नेपाल की वो है विद्या देवी भंडारी, और नेपाल के जो प्रधानमंत्री हैं वो है पुष्प कमल दहल। इनमें से कौन सा शहर है जिसने एक मोबाइल ऐप लॉन्च करी है जिसका नाम है C M connect? C M connect, और माइक्रोसॉफ्ट के कई ज़्यादा प्लेटफॉर्म पे ये लॉन्च हुई है, जिससे इस राज्य में जो लोग हैं वो अपनी शिकायतें पर सीधे ही मुख्यमंत्री तक पहुंचा सकते हैं। तो ये राज्य है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश ने लॉन्च करी है सी एम कनेक्ट।
एशियन बिलियर्ड चैंपियनशिप चंडीगढ़ में आयोजित की गई, इसको किसने जीता? एशियन बिलियर्ड चैंपियनशिप, तो इसको जीता पंकज अडवाणी ने। पंकज अडवाणी की ये सिक्स्थ एशियन बिलियर्ड्स और टोटल सातवीं एशियन चैंपियनशिप थी और 16 बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं पंकज अडवाणी। असम ने अभी अभी सेलिब्रेट किया, इनमें से कौन सा त्योहार जो असामीज नया साल स्टार्ट होता है, ये उसका स्टार्ट दिखाता है, जो हार्वेस्टिंग सीजन है वो खत्म हो जाता है। इस त्योहार का नाम है रोंगाली बिहू, रोंगाली बिहू। और इसका जो पहला दिन होता है उसे बोलते हैं गोरू बिहू। गोरू बिहू जो होता है ये जो, जो जानवर होते हैं, कैटल होते हैं, पशु, उन, उनके, उनको डेडिकेटेड होता है। और जो दूसरा दिन होता है उसका, उसको बोलते हैं मनहू बिहू। और तीन बार मनाया जाता है साल में बिहू, एक बार अप्रैल में जिसे रोंगाली बिहू बोलते हैं जो भी अभी मनाया गया, एक बार कोंगाली बिहू बोलते हैं जो ये दूसरा ऑप्शन है, कोंगाली बिहू मनाया जाता है अक्टूबर के बीच में। और एक होता है मघ बिहू, मघ बिहू मनाया जाता है ये जनवरी के आसपास, जनवरी के द-, 10 जनवरी की 15 जनवरी के आसपास। तो ये तीन बार बिहू मनाया जाता है। पहली बार इनमें से कौन से रेलवे स्टेशन है जिसके ऑपरेशंस पूरा यानी जिसकी संचालन एक प्राइवेट कंपनी करेगी, तो ये रेलवे स्टेशन कौन सा है ये बताना है आपको। ये भोपाल के अंदर है, इसको बोलते हैं हबीबगंज, हबीबगंज। और इसको एक बात और याद रखनी है आपको, ये नया प्लान रेलवे ने दिया है, इसमें जो इंडियन रेलवेज हैं वो प्राइवेट जो कंपनी है उन पे ब्रांडिंग कर पाएगी, स्पॉन्सर कर पाएगी, और उसमें जो ट्रेन है वो भी, ट्रेन के अंदर की दीवारें हैं वो भी, और जो आउटर दीवारें हैं वो भी, वो अप्रूव कर दिया है। और फॉर एग्जांपल पेटीएम एक्सप्रेस और सेवलॉन स्वच्छ भारत एक्सप्रेस, तो ये ट्रेन के कुछ नाम है जो कंपनीज के नाम पे रखे गए हैं। इनमें से कौन सा देश है जिसने अपना कंडक्ट किया पहला successful field test B sixty one twelve gravity thermonuclear bomb, जो न्यूक्लियर वॉरहेड के बिना है, यानी न्यूक्लियर बम नहीं है लेकिन ये बहुत बड़ा एक थर्मोन्यूक्लियर बॉम्ब है, और ये किया है यूनाइटेड स्टेट्स ने। यूनाइटेड स्टेट ने अफगानिस्तान के आईसिस इलाकों पर एक बम मारा था जिसे बोलते हैं mother of all bombs, M O A B. Men single tournament हुआ बैडमिंटन सिंगापुर ओपन 2017, ये किसने जीता है? ये जीता है साई प्रणीत ने। ये भारत के खिलाड़ी हैं और इनका ये पहला टाइटल है। इन्होंने भारत के ही किदम्बी श्रीकांत को फाइनल में हराया। अभी अभी एक बुक लॉन्च हुई है जिसको बोलते हैं प-, Punjab building the land of five river. इसको किसने लिखा है? पंजाब पांच नदियों का राज्य, इसको, इसका पुनर्निर्माण, इसको लिखा है अर्जुन गैंद ने। इनमें से किस खिलाड़ी ने अंडर 15 वुमेन सिंगल टाइटल जीता 2017 का इंटरनेशनल जूनियर ग्रां प्री जो जकार्ता के अंदर हुआ, ये आपको बताना है। ये जीता पुलेला गोपीचंद की बेटी ने, गायत्री पुलेला, गायत्री पुलेला ने जीता ये। और सारे इंडियंस थे, सिल्वर ब्रॉन्ज सब इंडियंस ने लिए हैं, और जो वुमेन वुमेन्स डबल है वो भी इंडियंस ने जीता है। तो ये सारे स्टूडेंट पुलेला गोपीचंद अकेडमी के हैं जो हैदराबाद के अंदर है। तो पुलेला गोपीचंद महान खिलाड़ी रहे हैं, ऑल इंग्लैंड ओपन भी जीत चुके हैं और इनकी अकेडमी है।
पीवी सिंधु के कोच भी हैं। तो गायत्री पुलेला है, पुलेला गोपीचंद की बेटी, जिन्होंने जीत लिया है international junior grand prix Jakarta में बैडमिंटन। इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने अनाउंस करा है advance farming enrich farmer scheme? Advance farming enrich farmer scheme, जिससे जो फार्मर की इनकम है हम उसे बढ़ा सकते हैं, जिससे उनकी जो पैदावार की जो कॉस्ट होती है उसे कम करके और उनका आउटपुट बढ़ा के। इस स्कीम को लॉन्च करने वाला राज्य है महाराष्ट्र। जो खरीफ सीजन होता है उसमें यह स्कीम लॉन्च की जाएगी। इनमें से कौन सी सरकारी कंपनी है जो देश की सबसे ज़्यादा वैल्यू वाली सरकारी कंपनी बन गई है मार्केट वैल्यूएशन के हिसाब से? बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये है State Bank of India. State Bank of India ये टेन नंबर पे जो टॉप टेन है उसमें टॉप किया है, और ओ एन जी सी थी पहले नंबर वन, अब इसको इसने अब इसको इसने टेक ओवर कर लिया है। और जो SBI के चेयरमैन है वो आप जानते हैं अरुंधति भट्टाचार्य हैं। तो नंबर वन पे है State Bank of India, number two पे है O N G C. Reserve Bank of India ने अपने दो नए ओम्बड्समैन ऑफिस खोले हैं जिससे लोगों की शिकायतों का निवारण किया जा सके, ग्रीवेंसेस रिड्रेसल जिसे बोलते हैं। कहाँ पे ये खोले हैं इन्होंने ओम्बड्समैन ऑफिस? एक खोला है जम्मू में और एक रायपुर में। तो रायपुर आप जानते हैं, नया रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी है, और रायपुर वाला जो छत्तीसगढ़ जो था पहले भोपाल ऑफिस के अंडर था वो, और जो जम्मू कश्मीर वाला था वो नई दिल्ली के ऑफिस के अंदर था। अब यहाँ पे सेपरेट ओम्बड्समैन ऑफिस है, तो आंसर है जम्मू एंड रायपुर, और रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं उर्जित पटेल। एक्टर क्लिफ्टन जेम्स, इनका निधन हो गया। ये इनका सबसे अच्छा जो रोल था वो कौन सी मूवी में था जिसके लिए जाने जाते हैं? तो ये जो जेम्स बॉन्ड की मूवीज हैं उसमें काम करते थे, और उसमें जिस किरदार की भूमिका निभाते थे वो था police inspector J W Pepper. पूर्व भारतीय नेशनल रैली चैंपियनशिप विनर, जिन्होंने जेके टायर अरुणाचल फेस्टिवल में टॉप स्पॉट हासिल किया, दिरंग वैली के अंदर ये आयोजित किया गया था। तो उनका क्या नाम है? ये पूर्व Indian national rally championship winner भी हैं, इनका नाम है अमनप्रीत आलूवालिया। इनमें से कौन सा सिनेमा हॉल है जिसे अब हेरिटेज म्यूजियम बना दिया जाएगा? सिनेमा हॉल का काम ये नहीं करेगा, ये श्रीनगर के लाल चौक पे है, इसका नाम है पलाडियम सिनेमा, अब ये म्यूजियम बना दिया जाएगा। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने इनमें से कौन सा लेक है जिसके इर्द गिर्द सारी फैक्ट्रीज को कहा है कि अब वो बंद हो जाएंगी, उनका ऑर्डर दे दिया है। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, ये एक, अगर आप नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के फैसले से खुश नहीं है तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। ट्राइब्यूनल मतलब होता है एक स्पेशलाइज्ड कोर्ट जो किसी खास विषय पे फैसला सुनाता है, उसको बोलते हैं ट्राइब्यूनल। तो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल हमारे पर्यावरण से रिलेटेड जो केस होते हैं वो देखता है। ये लेक है बेलंदुर लेक, जो बेंगलोर के सबसे पॉल्यूटेड लेक में से एक है। इसमें बहुत सारे झाग नजर आएंगे आपको। इनमें से कौन सी ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी है जिसने इन लॉग नाम की कंपनी खरीद ली है अपने सप्लाई चेन को बूस्ट करने के लिए? इन लॉग नाम की कंपनी को खरीदा है मिंत्रा ने। मिंत्रा, मिंत्रा की जो, मिंत्रा के सीईओ जो हैं वो हैं अनंत नारायणन। अनंत नारायणन है मिंत्रा के सीईओ, और इनलॉग कंपनी की सीईओ है प्रीति जैन।
इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने टीसीएस को अभी थोड़े समय के लिए पीछे छोड़ के भारत की सबसे वैल्यूएबल कंपनी बन गई? ये कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज, मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज। तो थोड़े समय के लिए किया, जो टीसीएस का है वो 4.54 लाख करोड़ है मार्केट कैपिटलाइजेशन और इस कंपनी का 4.54, तो दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं है। टाटा कंसल्टेंसी service को पीछे छोड़ के कुछ समय के लिए बन गई ये सबसे ज़्यादा valued company Reliance Industries. National Green Tribunal ने आ, कौ, कौन सी सरकार को कहा है कि वो डेस्टिनेशन बसेस इंट्रोड्यूस करें एक मई से, डेस्टिनेशन बसेस जिससे एयर क्वालिटी इंप्रूव की जा सके। और याद रखिए नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के चेयरमैन बहुत बार exam में आता है स्वतंत्र कुमार, न्यायमूर्ति स्वतंत्र कुमार, ये कहा है दिल्ली सरकार को। इनमें से कौन सा शहर है जहां पे इंटरनेशनल योगा डे की सेलिब्रेशंस होंगी मेन इवेंट की, इस बार उसके लिए चुना गया इस शहर को 21 जून को। तो ये शहर है लखनऊ। लखनऊ में इस बार होंगी योगा दिवस की मेन इवेंट की सेलिब्रेशंस। इनमें से इंडियन नेवी का कौन सा जहाज है जिसने श्रीलंका की वेलिगामा बे खाड़ी में एक हाइड्रोग्राफिक सर्वे किया है अभी अभी श्रीलंका के साथ मिलके, और ये दो महीने श्रीलंका के पानी में रहेगा। इसका नाम है आईएनएस दर्शक, आईएनएस दर्शक। महमूद अहमदीनजाद ये कौन से देश के राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव लड़ना चाहते थे, लेकिन इन्हें बैन कर दिया गया है कि ये अब चुनाव नहीं लड़ सकते। ये इस देश के पूर्व राष्ट्रपति हैं, तो ये देश है ईरान। ईरान में अब ये राष्ट्रपति पद के चुनाव दोबारा नहीं लड़ सकते। सरकार इनमें से प्लान कर रही है एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाएगी 118 डॉलर पर टन हाइड्रोजन परऑक्साइड के आयात पर। कितने कंट्रीज से? ये कंट्री है छह, Bangladesh, Taiwan, Korea, Indonesia, Pakistan और थाईलैंड। तो टोटल है छह। इन देशों से हम जो हाइड्रोजन परऑक्साइड खरीदते हैं एच टू ओ टू, उस पर अब लगाई जाएगी ड्यूटी, एंटी डंपिंग ड्यूटी। आज का दूसरा लास्ट, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा एयरपोर्ट है जिसे कार्बन न्यूट्रल स्टेटस मिल गया है एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा? ये है GMR Hyderabad international airport. Carbon neutral का मतलब ये है कि इसका जो कार्बन फुटप्रिंट है, जितना कार्बन ये प्रोड्यूस करता है उतना ये एब्जॉर्ब करता है, तो ये है कार्बन न्यूट्रल, यानी नेट जो कार्बन एमिशन है वो जीरो है इसका। और अब आज का आखिरी सवाल, अभी अभी एक रिसर्च पब्लिश हुआ है इम्यूनिटी नाम की जर्नल में, इसमें जो फ्लू है उसकी हम रोकथाम, उसकी रेमेडी, उसका इलाज कर सकते हैं। एक मॉलिक्यूल है जो फ्रॉग स्लाइम में मिलता है, तो आपको यह बताना है ये जो मेंढक है, फ्रॉग है, हाइड्रोफिलिक्स बहुविस्तारा, ये कहां पे पाया जाता है? ये पाया जाता है केरल के अंदर। और तो आंसर है इंडिया। और ये रिसर्च करा है एमोरी यूनिवर्सिटी अटलांटा अमेरिका के वैज्ञानिकों ने। इन्होंने कहा है कि हम फ्लू ठीक कर सकते हैं इस फ्रॉग से मिलने वाले केमिकल से। तो ये थे बेस्ट क्वेश्चंस इस हफ्ते के। टोटल क्वेश्चन बहुत ज़्यादा थे और क्वेश्चंस की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी थी। तो इसको, इस वीडियो से आप काफ़ी सारे क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले सारे एग्जाम्स में, खासकर Bank of Baroda, State Bank of India mains etcetera. Thanks for watching and please share the video, जितना हो सके वीडियो को शेयर करें।